तो शुरू करते हैं लाइव कमिट्रिया फुट्बॉल इंटर कॉंटिनेंटल नाच इंडिया वोसन मंगोलिय जिसका बेस अबरी से हमें इंतिजार था दोस्तों बेस अबरी से हमें इंतिजार था वो मैच आ चुका है let's football guys let's football क्या होगे तो यहां पर शिरू हो चुका है football guys football शिरू हो चुका है मुझे थोड़ा से कान में वो पहनना पड़ेगा दो इस ना आ है दोस्तों यहां पर शिरू होगा भारतिय भारतिय मैच इंडिया वर्सेज मंगोलिया यहां पर बस आ चुके हैं शिरूआत करवाने के लिए मिनिस्टर साहब आ चुके हैं बड़ी धीरी चाल में चल रहे हैं इस वज़े से football भी धीरे चल रहा है यहां पर सुनील चेतरी की तस्वीर दिखाई दे रही ती जा रही है ब्ल्यू टाइगर्स सुनील चेतरी जी इंतजार कर रहे है मैच शुरू होने का यहां पर अभी मिनिस्टर साहब हाथ जोडते हुए आ चुके हैं तीन लोग हमारे साथ लाइव हैं इंडिया के सारे प्लेइंग 11 की लिस्ट आपकी स्क्रीन के उपर है दोस्तों तो बात करें हैं अमरिंदर 23 अनवर भाई खेल रहे हैं 4 मिशिरा भाई 6 उदान्ता वन अफ दे बेस्ट ट्राइकर छेतरी भाई भी सहाल एक से नुप जो चराउट कितना है वहा भाई किरौकर तो है ठीक ठाक है ज्यादा नहीं है ज्यादा क्राउट नहीं है चितना क्रिकट में होना चाहिए उतना उतना तो बिलकुन नहीं है विशाल rana is on the stream गो गो पाँच लोग बस सिर्फ पाँच लोग आये है लेट्स गेवड़ पूल गाइस थोड़ा सब्सक्राइब करते हैं देखते हैं भारत को आज कितने पूल मिलेंगे मंगोलिया के खिला इंडिया वर्सेज मंगोलिया यहां पे नैशनल एंदम शुरू हो गया है साथ लोग हमारे साथ आ चुके हैं क्या बात हैं अभी मैं शुरू होने वाला हुग ना साड़े साथ से जोइन करेंगे सुपर से मैंने बता रहा है भाई कि साड़े साथ पर साड़े साथ पर साड़े साथ पर जोइन कर लिना तो इस वज़े से अभी तक समय लग रहा है क्राउड एबरेज एबरेज इतना खास क्राउड नहीं है जितना होना चाहिए ओक्योग के लोग हैं यहाँ पर काफी एच्टी इक्वालिटी में दिखाया जा रहा है मैच जियो फुटबॉल एच्टी पर मैच शुरू होने वाला है एलकेवी चैनल भाई कौन से चैनल पहाडी ब्रदर्स चैनल मेरे दोस्त पहाडी ब्रदर्स चैनल यहाँ पर लाइप कमेंटर होगी माज दिखाया जाएगा स्टेट यूनित पहाडी ब्रदर्स टार्टिंग 11 ओफ मंगोलिया ठीक है गोल की पर देख लीजे एक अंत्यवन और पी बारतन संगाल गरतेल ओध भाई क्या नाम है मंगोलिया के खिलाडियों के नाम से ही बंदर डर जाए इंडिया के शांदार खिलाडी सुनील चेतरी भाई का मैंने ढख दिये दो-तीन प्लेयर को मैंने ढख दिये एक दिन हमारा भी यहाँ पे चेहरा लगना चाहिए था अगर हम भी अच्छे से प्रैक्टिस करते फुटबॉल को अपनी जिन्दगी देते तो हमारा चाहरा भी यहाँ हो सकता था पिट कोई बात नहीं चेतरी भाई 11 नंबर क्याप्टन यहाँ पर क्या होगे फुटबॉल को फुटबॉल एजडी रुक्यार दिखा नहीं रहे मैच्छ फुटबॉल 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 बस थोड़ा से यहाँ पर मैच्छ की दुर्फ चलते हैं क्या होगे यार अभी अच्छा बरह चल रहा था पूट्स स्क्रीन पर काला पन पढ़ गया है दोस्तों यहां पर फुटबॉल मैच्छ नहीं दिखाया जा रहा टीवी पर अभी शुरू होने में टाइम लग रहा है इस विए से शायद पॉस किया हूँ अभी थोड़ी दिर में शुरू हो जागा टेंशन कोई कोई बात नहीं है यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं कितनी देर में शुरू होगा पांच से दस मिनट लगेंगे फिर शुरू हो जाएगा मैच्छ टेंशन के कोई बात नहीं है आपके सामने स्क्रीन पे हमने स्कॉर कार्ड लगा दिया है जो कि तृरन चलने लग जाएगा जैसी मैच्छ शूरू होगा स्क्रीन यहां पर जिय थोड़ा से टाइम तो मैं जड़ा है होट स्टार में देखता हूं प्लेयर्स इन दफील्ड गाइस प्लेयर्स इन दफील्ड यहां पर अब साइड लिया जाएगा होट स्टार डाउनलोड करके देखते हैं फ्री की चीज़ हमेशा एंड वक्त पे साथ नहीं देती है अशीश पडेल हमारे साथ जुड़ चुके जैंद जै भारत बने रही है पहाडी प्रदस के साथ कहीं जाने की जुरूत नहीं है एक से रुकना दोस्तों ममी से ओटीपी लेकर अब भी बताता हूं ममोटी भी होगा बताने है जिरा होट स्ट्राइक का लेट्स फुटबाल गाइज लेट्स स्टार्ट फुटबाल माच इंडिया वर्सिस मंगोलिया फ्री का चक्कर खतम दोस्तों यह जियो शियो खतम भाई अगर आप लोग के पास मेंबर्शिप है तो यह आप लोग देख सकते हो जियो वियो के चक्कर मदरा ना काला स्क्रीन हो गया है वाँ ठीक है तो मैं शिरू हो चुका है छेत्री भाई अपने एरिया में आ चुके है ब्ल्यूज यहाँ ब्ल्यूज टाइगर्स पूरे तैनात हो रहे हैं अपनी फील्ड में जरूर जीतेंगे यहाँ पर सुनिल चेत्री भाई स्ट्राटेजी बना रहे हैं टीम को बता रहे हैं कैसे और यहाँ पर मंगोलिया भी काफी बाते कर रहे हैं हाथ जुक कर वो करके शुरू करेंगे माच को यहाँ पर सब लोग अपनी पोजिशन लेते हुए मंगोलिया टीम भारती खिलाडी सुनिल चेत्री फॉर्वर्ड पोजिशन लेते हुए मंगोलिया का कीपर टावल लेके पहुँच चुका है और यहाँ पर गोल कीपर अपनी जगे ले चुका है यहाँ पर हमारे भाई भी ले चुके हैं जगे गोल कीपर का नंबर है 23 आज अर्मिंदर भाई खेल रहे हैं गुर्परीट सिंग सांदू नहीं खेल रहे हैं अर्म ठीक है crowd, football में एक तरफ रहता है, एक तरफ नहीं ऐसा है, तो guys यहाँ पर शुरू होता हुआ match, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and 1, the match has begun guys, kick-off से शुरू होता हुआ game, नीविया की ball से खेला जा रहा है, नीविया एस्ट्रो, टीम इंडिया ने बहुत ही शांदार तरीके से ball को आगे मारा, बट, मंगोलिया के player ने head से clear कर दिया, ball को फिर से आगे पहुँचा है, यहाँ पे टीम इंडिया के 15 नंबर खेला रही, बहुत शांदार तरीके से, बहुत ही शांदार तरीके से पास दिया, चिंगन ने बहुत ही शांदार तरीके से पास दिया, उदानता भाई, पूरे sprint मार के आगे गए, पर रोक नहीं पाए, अलित्या तुफान, अब रहा बारिश होने की chances है, कोई बात नहीं है, बारिश भी हो जाए, मज़ा आएगा स्लाइट टेकल देने में अलगी मज़ाएगा, यहाँ पर कॉर्नर मिला है दोस्तो, साथ नमबर खिलाडी थाप अब आए, एक कॉर्नर लेने जाएंगे, क्या हमारे, ओहो, क्लियर कर दिया है, मुझे लगा था चेतरी वाइफ अपने हेड से गोल मारेंगे, बट, क्लियर क साथ नमबर के खिलाडी अकेले, यहाँ पर अटाक और यहाँ पर क्रॉस बनाया, इंडिया के प्लेयर ने गोल ताग दिया, पहले ही दो मिनट के अंदर गोल कर दिया है, वान जीरो का स्कोर गाइज, दो मिनट के अंदर पहला गोल, इंडिया ने तो कमाल कर दिया, वाट ग्रेट क्रॉस बायार, सेवन नमबर, सेवन नमबर ने थापा भाई ने बहुत ही प्यारे क्रॉस दिया, रुप जाओ, थोड़ता पीछे जलते हैं, बताते हैं क्या हुआ, साथ नमबर के लाड़ी भागते वागे गए, गोल नहीं मारा, क्रॉस दिया, गोल कीपर के हाथ से बहुत छूटी फिर भागते बिए 10 नमबर आए और 10 नमबर ने गोल दाग दिया What a great match थापा भाई को salute what a great cross भाई और 10 नमबर आपके खिलाड़ी यह है सहल ने गोल मारा है दोस्तों सहल ने मारा है गोल अगर कोई दिक्कत हो फिर से बना दू सहल स्कोर्ट दगोल पॉर इंडिया असिस्टेड बाई थापा ठीक है असिस्टेड बाई थापा और यहाँ पर मंगोलिया को पहली डोमेड में सपाचट करते हुए भारती एक लाड़ी 1-0 एक और अटाइक मोड बनता हुआ मंगोलिया के गोल की पर गोल से बाहर आते हुए धीरे धीरे बाल को पास कर रहे हैं यहाँ पर शूट मारेंगे और यह बहुत ही लंबा शूट इंडिया के डिफेंस के बास बाल आ चुकिया इंडिया के डिफेंस ने हेड मार के बाल को क्लियर किया और यहाँ पर منगोलिया के खिलाडी के बाश बाल आ maternal चुक्ए है बहुती प्यारा पस इंडिया के डिफेंस को चीरते हुए पासिंग शॉट पास बहुत अच्छे इंडिया के बास बाल आ गई यहाँ अपर स्लाइड टैकल मारा और बारतिया खिलाडी को गिरा दिया और साथ में मंगोलिया प्लेयर भी गिर गए और इंडिया के खिलाइड इतने खतरनाग है कि उसके मुझ पे पूरे पैर रख भी आराम से कोई बाद ने इस अ ग्रेट गेम गाईज यहाँ पे मुझ पे नाक पे चोट आईए शाहिए मंगोलिया प्लेयर के नाक पे चोट आईए अवं भाई नोटिस करो पूरी मंगोलिया डिफेंट का सोच रही है अरे भाई इंडिया के आगे डिफेंजी करेगी और इंडिया यहाँ पे कातिलाना स्पीड के साथ आगे बढ़ रही है तो दोस्तों यहाँ पर मैच में टीम इंडिया कोशिश पूरी कर रहा है मंगोलिया के प्लेयर डिफेंस करने की पूरी कोशिश टीम इंडिया ने अपने गोल कीपर को बॉल दे दी है गोल कीपर न सीधा ही छूटते ही शॉट मार दिया यहाँ मंगोलिया के प्लेयर के पास बॉल आ चुकी है मंगोलिया के प्लेयर ने अपने प्लेयर को पास दिया और यहाँ पर फिर से मिडफिल्डर ने एक बहुत ही शांदार पास निकाला अपने प्लेयर के लिए बट टीम इंडिया ने नाकामियाब कर दिया उनके नापाक म तो यहां पर दोस्तो हैड मार के बाहर कर दिया आउटसाइड मिल गई है मंगोलिया को और गेम शुरू होता हुआ मंगोलिया के मिड़ फिल्डर के पास बॉल आ चुकी है और मिड़ फिल्डर ने एक क्रॉस बनाया बहुत ही शांदार और यहां पर रोक नहीं पाए 17 नंबर गो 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 वें इंडिया इंडिया ज़रूर जीतेगा चै मिनिट के अंदर जो टीम गोल मारते हैं वह तो कमाल करेंगी ही करेंगी जो 6 मिनट के अंदर गोल मारते वो कमाल करेगी ही करेगी बताते हैं क्या चल रहा है मैच के अंदर यहाँ पर मंगोलिया के कोच काफी ज़्यादा मोटे दिख रहे हैं इचीरो ओट्सु का हैड कोच मंगोलिया के काफी जादा टेंस दिख रहा है क्योंकि पहले ही मिनिट में इतना घातक हमला हो गया उनके उपर थोड़ा सा समय दीजिए यहां पर पूमा है तोलि कि वा biz झ्यओर रहा है तुब कर दोग। तो यहां पर मैच शुरू होता हुआ सीख रहा हूँ लैट विंग से अच्छा रन था तो यहां पर चलो मैच की तरफ बढ़ते हैं गो लाइप पर क्लिक करते हैं फिर से यहां पर टीम इंडिया के पास बहुत ही अच्छा मौका काफी शॉर्ट पासस खेल के और यहां पर टर्ण किया मंगोलिया के प्लेयर के पास बहुला चुकी यह अटाग मोड बन चुक है मंगोलिया के प्लेयर ने अपने प्लेयर को पास दिया राइट विंग से हमला होता हुआ दोस्तो और यहां शांदार तरीके से पास टीम इंडिया के पास बॉल नहीं मंगोल या काफी अच्छे शॉट पासस खेलके गेम को बहतरीन बना था वो बहुत ही शांदार पास वन अन वन का मैच वाट अ ग्रेट डिफेंस बाइ फाइव नंबर प्लेयर जिंगन बचा लिए वाई गोल बचा लिए वरना क्रॉस बहुत ही शांदार मतलब अमेजिंग पास था टीम इंडिया के पांच नंबर ने काफी अच्छे डिफेंस किया हैट्स ओफ टू टीम इंडिया जिफेंस बाल बाल बचे मंगोलिया के प्लेयर्स ने बाल शीन ली है अगेन एक और क्रॉस निकाला यहाँ पर साथ नंबर खिलाड़ी निकलते हुए और एक क्रॉस बनाया टीम इंडिया के डिफेंस ने बाल को बाहर किया मज़ेदार गेम चलता हुआ टीम इंडिया पे दार कारी हो रहा है यहार यह क्या हो रहा हुआ स्क्रीन अभी देखा मैंने यह क्या और भाइस गॉड स्पीड से लाए अज़्त अब भी देखा गॉर्ट सुक्ड़ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत ही शांदार और उंधा मैच चलता हुआ पहाडी ब्रिद्रिस की लाइट ट्रीविंग में पहाडी ब्रिद्रिस का मैच आप लोग देख रहे हूँ India versus Mongolia We are doing live commentary for this match and यहाँ पे इंडिया बहुत तेजी से निकलता हुआ Left wing की तरफ से निकलता हुआ but कुछ गडबढ हो गई सद्र नमबर खिलाडी के ball सदर नंबर के प्लेयर ने थोड़े सो बॉल को पास देनी की गोशिश की जहां पर कुछ गड़बर हो गई वीट फॉर फ्यू मोर मिनिट्स कहीं लाइब आ रहा है क्या भाई आ रहा है सुस्क्रिप्शन लेना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है यहां पर देखते क्या गड़बर हो यहां पर ऑफसाइड निगल गए थे सुनील भाई एक शानदार मौका हो सकता है मंगولिया के लिए मंगोलिया के प्लियर काफ़ी ज्यादा एग्रेसिव मोर में आ चुके हैं जीतना है जो उन्य एग्रेसिव खेलना पड़ेगा भारती के लारियों के पस बाल टिक नहीं पा रही है मंगोलिया काफी शॉर्ट पासिस बनाते हुए अपने बास बाल रख रहे हैं बाल पोजेशन जादा मंगोलिया के पास मैंने बोला था कि ये विंग पे लेकर जाएंगे मंगोलिया के वहीं से निकल रहा है मंगोलिया बार बार निकल रहे हैं और इंडिया ने एक ऐसा ही attempt दे दिया कोई positioning नहीं थी मंगोलिया के player की बस ऐसा ही shot मार दिया मुझे बहुत tension है आज के match के लिए इंडिया जीत सकती है ना गाईस जीतेगी भाई जीतेगी इंडिया जीतेगी यार इंडिया वर्सिस मंगोलिया का match चल रहा है इंडिया जीतेगी पता नहीं छेतरी जी क्या कर रहे हैं छेतरी जी अरे भाई करेंगे यार सबर करो 90 मिनिट का match है 10 मिनिट हुए यहाँ पर 15 नमबर खिलाड़ी के बस बॉल आ चुकी है देखते है रन लेंगे यहाँ और यहाँ पर बहुत ही सोची समझी साजेदारी यहाँ पर आठ नमबर के प्लेयर ने बहुत बड़ी गल्ती कर दिया इतना प्यारा मौका बहुत प्यारा पास आठ नमबर के खिलाड़ी रालते ने राहता फैला दिया बहुत ही बड़ी आपास एक शॉट मारना था गोल पर अटेम्ट रालते भाई ने राहता फैला दिया एक इस नमबर के खिलाड़ी ने बहुत शांदार पास दिया मानना पड़ेगा निखिल भाई का पास अमेजिंग पास था पर रालते भाई क्विक एक्शन नहीं दे पाए और ओवर दबार शॉट मारा इंडिया अच्छा खेल रही है सुनो कमेंटरी इंडिया बैतर खेल रही है बट अभी गलती करती रालते भाई ने थोड़ा सा रायता वैता फिला दिया है I have already predicted 3-0 win for इंडिया क्या बात है दित्या पांड़ा मैच फिर से शुरू होता हुओ 1-0 का स्कोर यहाँ पर इंडिया को बैस बॉल 21 नंबर खिलारी निखिल भाई निखिल भाई से पहुंच चुकी है 15 नंबर खिलारी के बास और यहाँ पर मंगोलिया ने स्लाइट टेकल देके हाफ लाइन क्रॉस इंडिया के प्लेअर्न ने सीड़ा हैड हैड से क्लियर किया 17 नंबर खिलारी के बास बाल आचुके 17 नंबर खिलारी ने बाल को बाक बास किया defense line पर बाल चल रही है defense line पर आचुके पास नंबर जिंगन भाई के पास बाल जिंगन भाई ने 21 नमबर खिलाड़ी को दी और केम को आगे बढ़ाया और यहाँ पर मंगोलिया के पास बाल क्योंकि स्लाइट टैकल इंटरसेप्ट करके बाल अपने पास रखी बढ़ टीम इंडिया के डिफेंडर्स के पास वापस बाल आ चुकी है डिफेंडर्स ने बाल को आगे अपने प्लेयर को देने की कोशिश की पार मंगोलिया के प्लेयर ने वापस कीपर को बाल पास कर दिया इंडिया के बास बॉल आ चुकि ये शॉट पास्स बनाते हुए एक बर्मुड़ा ट्राइंगल फॉर्मेशन में खेल रहे है और यहां पंदर नमबर के बास बॉल आ चुकि ये रिसीब करने ही कोशिश मंगोलिया ने चीन ली दोस्तों मंगोलिया के प्लेयर ने बाहर हमारे साथ है आईशे थाकर हमारे साथ है चलो मैच पर फोकुस करते हैं सो गाइस इंडिया इंडिया और मंगोलिया का मैच काफी जादा खतरनाक चलता हुआ वो भी बिलकुल लाइन पर बिलकुल लाइन पर चिपक के खेल रहे हैं खतरनाक तरीके से और मंगोलिया का आउ corner corner 6 number खिलाडी ने ball को भार किया अब corner मिलेगा भारत को 7 number खिलाडी थाप अबाई लेने जा रहे है corner let's see दोस्तो क्या थाप अबाई convert कर पाएंगे क्या थाप अबाई गोल पर convert कर पाएंगे या नहीं जाने के लिए देखते रहे हैं पहाडी प्रदस की ये शांदार लाइस्ट्रीम ठीक है तो यहाँ के आप लोग देख लीजिए और बहुत ही शांदार तरीके से cross और इंडिया ने गोल मारने के head से खोशिश किया और ये दूसरा गोल what a great match का है 2-0 बहुत ही critical critical goal ता है 2-3 intercept हुए और फिर एक kick मार के goal कर दिया goal किया है जिस player में उसका नाम है उसका नाम है 17 नंबर के शांदार खिला रही शहान गते भाई ने मार दिया goal सहल भाई भी है रुप जा deflection deflection और यहाँ पर 17 नंबर के खिलाड़ी सांगते भाई ने बहुत ही शांदार तरीके से बहुत ही बढ़ी है head मारा 5 नंबर के खिलाड़ी जिन गन भाई ने फिर एक pair इदर से लगा इदर से लगा बहुत confusing goal ता है मंगोलिया क्या हम ही नहीं समझभा रहे है मंगोलिया की defense ने kick मारी भाई से intercept हुई ball और फिर 17 नंबर ने pair डाल दिया goal हो गया what a great match गाईज सहल भाई ने और चांगते भाई ने सहल भाई ने 2 मिनट के अंदर goal मारा चांगते भाई ने 15 मिनट के अंदर goal मारा और ball अभी outside जा चुकी है 2-0 का शांदर match 23 people are watching the match what a great match guys 2-0 इंडिया तो आज आग लगा रहा है यहाँ इक और भाई भी पूरी कोशिश करने टीम को और motivate करने की दो से कुछ नहीं होगा 10 goal चाहिए 10 goal चाहिए यहाँ पर head मार के ball को पुरी कोशिश की गई है लेने की यहाँ पर ref ने कोई indication नहीं दिया मंगोलिया के player काफी तेजी से ball ले जा रहे थे इंडिया के player ने रोका यहाँ पर clearance देखीने को मिल सकती है बहुत ही शांदार clear by team India's goalkeeper ball को half line के pass outside करा दिया पर बहुत ही बड़िया safe था दो attacker मंगोलिया के हमारी तरफ बढ़ रहते भाई ने पूरे पूरा time लिया और एक shoot मारा लंबा यहाँ पर match फिर से शुरू होता हुआ team India के बस ball काफी अच्छे शॉट पास इस खेल रहे team India defense को दिये defense ने midfielder को वापस से defense के बास ball आ चुकी है और यहाँ पर एक लंबा shot line पर खेला और India के पास receive कर लिया गया पास को बहुत ही शांदा तरीके से India फस्ते हुए पर यहाँ से निकल गया यहाँ पर मुझे लग रहा सुनील शेतरी के बास पर यहाँ पर गिरा दिया I guess penalty मिल सकती है भारत को हे प्रभू penalty दिला दे तीन गोल मार देंगे यहाँ देखने कि अगर बढ़ हुई captain ने पास दिया बहुत ही शांदर तरीके से यहाँ पर एक बर ब्लॉक किया दो बर ब्लॉक किया और फिर पैर दे के गिरा दिया पैर डालके गिरा दिया मेरे हिजाब से penalty होगी पंदरा नंबर खिराड़ी को उदान ता भाई को गिराया गया है penalty मिलनी चाहिए विशाल भाई very sad to see that जहां बैनमिंटन में इंडिया गरीब 100-200 होते हैं यहां फुटबॉल में 25 बस कोई बात नहीं है कोई बात नहीं कुछ तो है इसमें गलती किसी की नहीं है लोग ही ऐसे हैं सीरिस नहीं है फिल बाल को लेगी खोई बात नहीं अभी फोकस करते हैं कमेंटरी पे दोस्तों यहाँ पर इंडिया को बाल आ चुकिए नो पैनल्टी कुछ नहीं मिला उदानता भाई खुद गिरे हैं ऐसा बोल दिया रेफरी ने बट पूरा इंटेंशनली गिराया गया है उदानता भाई को यहाँ पर मैच बहुत ही शांदर तरीके से चलता है और यहाँ पर बहुत ही बड़ी अक्रॉस है किस नमर खिलाडी ने पर मंगोलिया के प्लेयर ने प्लेस्मेंट अपनी चेंज करने के वज़े से बॉल मंगोलिया के पास मंगोलिया अपने पास बॉल को रोटेट करते हुए लेफ विंग को दे चुका है और यहाँ पर मंगोलिया के प्लेयर मिड़ फिल्डर्स के पास बॉल आ चुकी है मिडफिल्डर्स ने डिफेंस को दिया डिफेंस देखते है किसको देता है पास नमबर खिलाडी ने बॉल पास कर दी है और यहाँ पर सेंटर लाइन पर बॉल को रोटेट किया जा रहा है एक लंबा क्रोस और यहाँ पर पोजीशनिंग बहुत अच्छी थी बट काफी जादा दूर चौदर नमबर खिलाडी फॉरवर्ड प्लेयर पकड़ नहीं पाया इस बॉल को थोड़ा सा दूर हो गई पोजीशनिंग काफी अच्छी थी चौदर नमबर के उस जगे पर कोई नहीं था इंडिया का डिफेंस इससे गलती की नहीं लोग है अकीला लगा हूँ सपोर्ट करने में मैं कमेंट कर रहा हूँ लाइफ देख रहा हूँ थैंक्स अलोट या तेरा लोग हमारे साथे पर कोई कमेंट नहीं कर रहा है प्लीज लाइक कमेंट और शेर दे लाइड स्रिमिंग गाईज इतना कर दीजे बस यही मांग रहे हैं आप लोगों से मैं शुरू होता हुआ भारत की फुटबॉल प्लेयर्स देख लीजे मंगोलिया को पहले ही 18 मिनिट के अंदर दो डाला दो गोल मार दिये हैं भी तीसर गोल के लिए पुरी कोशिश कर रहे हैं निखिल भाई 21 नमबर खिलाडी बॉल को अपने पास रोटेट कर रहे हैं मंगोलिया के प्लेयर्स को अट्रैक कर रहे हैं और मंगोलिया के प्लेयर्स आ रहे हैं भाई से बढ़ते हुए और यहाँ पे देखिए 21 नमबर खिलाड़े के बस बॉल और थोड़ा सा एक बहुत ही प्यारा पास निकाला आफ साइड मिल गया 15 नमबर खिलाड़े हैं हमारे उदानता भाई का आफ साइड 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 चल दोस्तों मैच की तरफ चलते हैं मंगोलिया के पास बॉल और मंगोलिया ने बहुत ही शांदा तरीज बॉल को निकाला पाद टीम इंडिया का डिफेंस अभी यहीं था दोस्त निकिल भाई ने अपने जान पर खेल के एक स्टलाइट टेगल मारा बॉल को बाहर किया वाट अ ग्रेट गेम भाई जिंगन भाई जिंगन भाई पांच नमबर खिलाडी शांदार डिफेंस जिंगन भाई भागते भाई बाल को क्लियर किया और फिर उसके बद गिर गए फुट बाल में तो यार गिरना एक आम बात है टू जीरो मंगोलिया हारता हुआ इंडिया से मैंने कहा आप बाकी तीन मैचे इंडिया के लिए इजी है लेबिनन के साथ एक खतरनाक मैच देखने को मिलेगा आपको जून पंद्रा को जैहिंद जैभारत जैहिंद जैभारत पर नहीं देखिए पहाड़ी प्रिदस के साथ किया रा जीरो घसकोर कहा गए वह जब इंडिया हारती है बैडमिंटन में तो बुरा बोलते हैं आज है टीम इंडिया दुश्मनों के खेमे में पहुँच चुके हैं डी के बाहर बॉल को रोटेट कर रहे हैं और यहां पर बहुत ही शांदा तरी इस बॉल को निकाला और गोल कीपर और क्लैश हो गया है डिफेंस के बीच में देखने हैं क्या हुआ बहुत ही रफ गेम चला भाई बहुत ही रफ गेम बहुत ही रफ गेम बट किसी को इंजरी नहीं है टैच्छुड इंडिया वर्सिल मंगोलिया थू जीरो इन ट्वेंटी फिर्स मिनिट अमन नर्वाल जैहिंज वर्त कहां गए वो सब मैं पागल हूँ यहां कमेंट कर रहा हूँ और लाई भी देख रहा हूँ विशाल भाई कमेंट करो 18 लोग हमारे साथ है बड़ कोई कमेंट नहीं कर रहा है प्लीज राइट दे कमेंट भाई वो फुटबॉल आप लोग जब फुटबॉल देखोंगे तो मज़ा आता है यार 17 नंबर खिलाड़ी इंजड हो गए हैं I don't think so कि वो खेल पाएंगे जब भी मुझे शक होता है तब ही वो खेलने लग जाते हैं सहल भाई दस नंबर खिलाड़ी पसीना पसीना हो चुकी है और हर एक खिलाड़ी पसीने पसीना हो चुका है टॉप स्पीड 32.1 थर्टी टू किलोमेटर पर आर की स्पीड से भाग रहे बन दे हैं यहां पर बाल को पास कर दिये दो इंडिया के प्लेयर मंगोलिया के प्लेयर पीछे से भागते वाएं मंगोलिया के प्लेयर के पास बाल आ चुकी है यहां पर आगे बाल को निकाल दि घ्रिफेन्स इंडिया के बावल बहुत है जो जो है अधर डार में ग्रेट पोजिश्टनिग बाई टीम इंडिया जैन्टर वार वापस देगी बाल डिफेंस को दे दिया, अपने पास रखने के कोई कोशिश नहीं कर रहा है ऐसा कोई प्लेयर नहीं दिख रहा है जो अपने पास बाल को जादे दे रहे काफी अच्छी स्ट्राटेजी है, यूरोपियन फुटबाल भी ऐसा ही खेलते है उनका गेम इतना अच्छा है क्यों है, क्योंकि वो वन टेच पास देते रहते हैं और सामने वाला ठकता रहता है, ठकता रहता है और यहाँ पर कोई नहीं था, बहुत इच्छी पोईशनिंग हो सकती थी अगर भारत कोई भी खिलाडी अपने विंग में रहता, अपने राइट विंग पे रहता तो मज़ा ही आ जाता क्लियर बॉल उसके पैर पर आती वटसब के सब डी के अंदर थे, इस वज़े से ये बॉल पहार चलेगी, स्मूध ली 21 नमबर खिलाडी निकल भाई, ने बॉल को मारा मंगोलिया प्लेयर के पास पहुंच चुकी है मंगोलिया प्लेयर ने अपने प्लेयर को पास किया यहाँ पर टीम इंडिया ने इंटरसप्ट करके बॉल लिका लिया और बहुत ही शांदा तरीके सब वन आन वन हो सकता था है यहाँ पर इंडिया के प्लेयर ने बॉल को अपने पास रखा और यहां मंगोलिया के प्लेयर दस नमबर खिलाडी को फावल मिला है I guess दस नमबर की प्लेयर ने गाफिए चैंटर सेक्शन बॉल को निकाला अराउंड दे वर्ल किया और यहाँ जब बॉल को निकाला टू जीरो मंगोलिया मंगोलिया सबसेटूट करना शुरू हो चुका है 25 मिनट के अंदर मैच जाच चुका है दोस्तों दस वियर हमारे साथ लगातार बने हुए कीव सपोर्डिंग पहाडी ब्रदर्स तो दोस्तों यहाँ वे टू जीरो गस्कोर एक प्लेयर जमीन में गिर चुके हैं मंगोलिया के विदाउट बॉल टैकल शेयर नंबर खिलाडी भारती वार्निंग दे के छोड़ा नीर मंचारा है इंडिया विल्विन 3-0 के लेट सी गाइस इंडिया तीम जिरो गोल्ड मार पाए गया यह नहीं विशाल राना भाई हमारे साथ जोड़ चुके हैं यहाँ पर दस लोग छैसो लोग और दस लोग ब्रो इंजॉए दे माच को गो इंडिया विल शुर्ली विन दे माच मंगोलिया ने यहाँ पर बॉल को अपने प्लेयर को दिया मंगोलिया यहाँ पर सेंटर पर आ चुका है डी के अंदर घुसने की कोशिश टीम इंडिया के डिफेंस बॉल को आगे पहुचा दिया है और इंडिया के प्लेयर ने काफी अचा डिफेंस ने काफी अच्छा रोका यह वन वर्सेज वही था वन ऑन वन और बहुत ही बड़िया डिफेंस क्रॉस नहीं जाने दिया पांच नमबर खिलाड़ी मंगोलिया के आप देख लो गरल्ट ओडी इन्होंने काफी अच्छा डिफेंस किया टीम इंडिया के प्लेयर को क्रॉस नहीं करने दिया क्रॉस होता तो यह डेफिनिटली गोल था दोस्तों क्योंकि अभी तक जितने भी क्रॉस हों है सब में गोल मारा है भारत ने अब फीफा की बारी फुटबाल में इंडिया च्छा गया लंबी लराई तो भाई लेबनन के साथ है जून पंदरा को मैच होगा वो मैच ने हैड मार दिया बट अभी भी दस नमर किला दिया हमारे पोजीशन में थे बाल हमारे पास ही है अब बारह मिनिट के बाद से बाल पोजेशन इंडिया के पस काफी अच्छा है पूरा गेम को खोलने की तैया ही डिफेंस ने बाल गोल कीपर को दिया कोई प्लेयर आने ही जाया आगे और ये गोल्कीपर ने बहुत आगे तक बॉल को रखती है तो मोंगुलिया यहां पर One आउन की सिच्वेशन된 सकती है क्रॉस बनाया प्लेयर ने छोड़ा मंगुलिया के फिल n यह यह बहुत प्यारा मौका थह भारत कि बास और अ ग्रेट ड्रेबल बाई है बहुत ही बढ़ी अड्रेबल किया और किर शौट तो मार रहे थे पास देने के लिए बट आ जम नहीं पाया अग्णika बारह सेहल भाई तो आज कमाल कर रहा है बाई ड्रिबलिंग के किंग बन चुके हैं जितना ड्रिबल करेंगे ठकेंगे भी उतना हैं यहाँ पर मैच रुक गया थोड़ा सा रुक जाओं यहाँ पर यह गड़बड हो गई थी सहल भाई ने काफी अच्छा फेक देने के बाद बॉल को पास दिया बट मिस पास हो गया और ब और यहाँ पर सैल भाई ने बहुत ही तुरंत पास दिया ओट माई गॉर्ड इसा है यहां पर मंगोलिया के बास बाल इंडिया ने डिफिंस किया फिर से मंगोलिया के बास बाल इंडिया ने फिर से डिफेंस किया डाक टुबक डिफेंस पास डिफेंस पास डिफेंस पास यही चल रहा है दोस्तों 10 लोग अमरे साथ जुड़े हुए हैं अभी तक 23 लोग मैक्स हमारे पास आये थे और अभी काफी कम लोग है 11-10, 11-10, 11 कोई मैसेज नहीं कर रहा है बस चुप चाप से देख रहे हैं इंडिया 2-0, 29 मिनिट्स के अंदर ये मैच पहुंच चुका है दोस्तों इंडिया और मंगोलिया का और शांदार मैच आप लोग पहाड़ी ब्रिदर्स के साथ देख रहे हैं इस मैच को मिस मत करिया अदर वाइस यू विल मिस आल दफन असली जिन्दगी का मज़ा फुटबॉल में ही तो है और किस चीज में है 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 हलो माइ फ्रेंड कोड कोशेंट वीडियो फाइनली आ चुके है हमारे साथ यहाँ पर बात की जाए तो बहुत ही शांदार मैच चल रहा है इंडिया वर्सल मंगोलिया का 30 मिनट के अंदर भारत ने दो गोल कर दिया है मंगोलिया को मुझ चुपाने की जगे नहीं मिल रही दोस्तो भारती खिलाडी काफी शांदार तरीके से खून पसीना एक करके बैक टू बैक गोल मार रहे हैं ताकि इंडियन ओडियन्स का खून जागे और फुटबॉल को भी सपोर्ट करें सिर्फे की स्पोर्ट के उपर मच्चिप को दोस्तो वी नीड सपोर्ट लाइफ सर्फ एक के सजार देख रहे हैं हमारे साथ गया रहे देख रहे हैं अचा वर्ल्ड कप चल रहा है डबलो टीसी चल रहा है इसके लिए सुस्क्रिप्शन लेना पड़ेगा विदाउट सुस कि बहुत ही बड़ी है गोल याद कि अगया इंडिया ने पड़िगा टू नाइन डिसिक्स में अब अब इंडिया ने पड़ भी गया अब बड़ा बुरा हाल यार इंडिया तो यहां पर रेस्ट थोड़ा सा वाटर ब्रेक मिला है दोस्तों पानी पीने के लिए मैं अब दो मैच को भाई यहां हीरो की तरफ से एक्स पॉल्स 200 मिलेगी क्या बात है जो जीतेगा उसे बाइक मिलेगी मैन अब दो मैच को अपनी तरफ से गेम में आख डाल दीजिए और बाइक ले जाईए क्या ओफर है दोस्तों अगर आप मैन अफ दो मैच बने तो आपको हीरो एक्स पॉल्स 200 मिल जाएगी फ्री अफ कोस्त बस अपना बेस्ट देने आपको वह लोग दूसरी लाइव स्ट्रीम में हैं वन के लाइव वाचिंग ओके मैं भी दो देखू कहा रहा है वन के टू जो लाइव ओकोगर तो यहां पर टू-जिरो निया मोंगोलिया की काफी लोग लाइब स्क्रीमिंग करते हुए बट पहाडी ब्रिजर्स के पास मझे लग रहा है कम है और बाकियों के पास ठीक ताक है ओके खोई बात नहीं दोस्तों यहाँ पर पब्लिक कम आ रही है फुटबॉल में कहीं भी एक के की वाचिंग नहीं है दोस्तों कहीं पर भी फुटबॉल में एक के की वाचिंग नहीं है एक बंदा कर रहा है अपनी मेहनत के लगा रहा है वहाँ पे 380 की वाचिंग है मैक्स फुटबॉल में सिर्फ यूट्यूब पे 380 की वाचिंग है और कहीं नहीं हम लोग दो चीजों को सपोर्ट कर रहा है बैंड मिंटन को भी और फुटबॉल के भी तो यहाँ पे मैच फिर से शुरू होता हुआ 23 नमर खिलाडी इंडिया की गोल कीपर बॉल को पास कर चुके हैं डिफेंडर को डिफेंडर ने मिडफिल्डर को पास दिया मिडफिल्डर ने और आगे पास दिया और यहाँ पे बहुत तीजी से भागते हैं वाय स्ट्राइकर और यहाँ पे इंडिया खिलाडी को जमीन बे गिरा दिया दोस्तों और दो खिलाडी को गिरा दिया 17 नमर डाउन देखते हैं किसी को इंजिरी तो नहीं हुई मेरे सबसे रफ कुछ काड़ वर निकालेगा अब तो निकाले यह तो गिराया है साफ गिराया और दूसरे बने ने मंगोलिय गिराने पे आगे हैं यहाँ पे कुछ तो काड़ दे ले यार आज काड घर पे ले जाओगे ग्या वार्निंग दे के छोड़ दिया 21 नमट खिलाडी के पास बॉल निकिल भाई ने फिर से बॉल आगे निकाली 15 नमट को 15 नमट ने बहुत ही शांदा अगे एक बॉल को क्रॉस बनाया बर टीम इंडिया के प्लियर के सामने आ गए मंगोलिया के डिफेंडर्स जो की बॉल को क्लियर करने में सक्षम रहे यहां मंगोलिया के पास बॉल एक लंबा शॉट मंगोलिया के पास बॉल लाइन पे खेलते हुए साथ नमबर क्लाडी मंगोलिया के डिफेंस के पास बॉल आ चुकी है ग्राउंड़ पास मिडफिल्टर को मिडफिल्टर ने एक सेकंड भी अपने पास नहीं रखा बॉल को फिर से आगे पहुँचा दिया अभी यहां पर बॉल आगे चार चुकी है बट टीम इंडिया के डिफेंस ने गाफिछ रोका टीम इंडिया के बस बॉल मंगोलिया ने शुरू किया गेम को मंगोलिया के डिफेंस प्लेयर के पास बॉल अधिते पांडा और केस वाट मेरा टीवी का सिगनल फिर चला गया जातर लोग इंडिया का फुटबॉल टीवी पर देख रहे हैं इसलिए स्ट्रीम पे व्यूज कम है भाई टीवी पे भी नहीं देख रहे हैं पहले 21,000 थे अब 18,000 हो गए हैं टीवी पे कोई नहीं देख रहा है यार कहीं ऐसा ना हो जाए ये इग और स्ट्रीमेक अगले हाफ के लिए सुनील भाई को रेस्ट दे दे हो भी सकता है शुजांग भाई अब जब जीत गए हैं तो क्यों सुनील भाई को हम इंजर्ड करें क्योंकि सुनील भाई को इंजर्ड कर दिया तो लेबिनन में खिले हो ना और यहां वन और वन का सिचुईशन था भारत ने बहुत ही शांदार तरीके से मैच को बचाया मंगोलिया के प्लेयर नाटक करते हुए जमीन में गिर गए है यहां पर पैनल्टी नहीं मिलेगी दोस्त पैनल्टी नहीं मिलेगी बहुत ही शांदार तरीके से पास आया प्लेयर ने बॉल को आगे किया और यहां पर यह penalty है penalty है it's a penalty team India को penalty का सामना करना पड़ेगा team India को penalty का सामना करना पड़ेगा दोस्तो किसी भी कीमद में मेरे इसाफ से penalty है यह साफ है देखते हैं अभी decision लेंगे 4 number खिलाड़ी को ने है वई 4 number खिलाड़ी ने मारा पैर पे अन्वर भाई ने गिर के स्लाइट टेकल दिया है और बॉल पे तो पैर लगा नहीं उनके पैर पे लगा है बॉल पे लगा ही नहीं है टेकल सीरा पैर पे टेकल लगा है मेरे साब से यह पैनल्टी है अगर मैं रेफ होता तो पैनल्टी देता और भाई को रेड गार रेड गार तो नहीं येलो गार तो देता ही देता और पैनल्टी नहीं दी यार चलो भाई किसमत अच्छी है इंडिया को पैनल्टी नहीं मिली वरना बॉल पे पैर लगा ही नहीं है वॉल पेपर लगा ही नहीं है ब्रो मैच किदर देख सकते हैं आ रहे हैं छेत्री जी आप हमारे साथ देख सकते हो नहीं तो आपको मेंबर्शिप लेनी पड़ेगी membership लेने के बाद आप match देख सकते हो और membership हमारी नहीं मत ले लेना कहीं और कहो कि भाई हम live नहीं दिख रहा है live देखना है तो आप भाई Disney Odd Star की membership लेनी पड़े हैं और कहीं नहीं देख सकते हैं code question videos यहाँ पर team India के किस नमबर खिलाड़ी के बास ball एक किस नमबर ने खिलबाई ball को rotate करते हुए निकाल चुकी है ball को मंगोलिया के पास आ चुकी है और यहाँ पर गड़बड मंगोलिया के मिटफिल्डर के पास ball forward को दी forward ने ball थोड़ा सा short pass केला पर इंडिया के defense ने बहुत ही शांदार तरीके से ball को आगे कर दिया है 10 नमबर खिलाड़ी और 12 नमबर खिलाड़ी का clash होने वाला है और यहाँ पर बहुत ही बड़ी अपास team India के player ने ball को रोका पर यहाँ मंगोलिया के player ने गिर के ball को बचा लिया वरना भी यहाँ पर गोल पड़ सकता था मंगोलिया का defense काफी शांदार तरीके से कोशिश कर रहा है इंडिया को नस्तना बूत करने का but team India के बस ball है कोशिश करेगी team India जीतने का आठ नमबर खिलाड़ी ball को आगे ले जाते हुए हुख चला दोस्तों यहाँ पर मैस देखते हैं सेंटर लाइन पर खाफी अच्छा मैस चलता हुआ यहाँ पर राइट विंग से इंडिया इंटर कर सकता है गोल कीपर के बस ball गोल कीपर अपने पास ट्रैक करने की कोशिश कर रहा है मंगोलिया के player को यहाँ पर एकिस नमबर के निखिल भाई के बस ball आ चुकी है फिर तस नमबर के सब्सक्राइब ग्यार नमबर सुनील चेतरी भाई के बस ball सुनील चेतरी भाई के पैर बाल आ चुकी है और यहाँ पर left wing को पास दे दिया है लेफ फिंगर बहुत तेजी सा आगे बढ़ते हुए पास बढ़ा अच्छा दिया वापिस बैक पास ले लिया है और यहाँ पर कॉर्णर से क्रॉस करने ही कोशिश टीम इंडिया के बस बॉल आ चुकिए एक लंबा शॉट और बहुत ही बढ़िया भाई दस नमबर खिलाडी कमाल कर दिया सहल भाई ने कमाल किया बहुत ही बड़ी है शॉट लिया गोल नहीं हुआ बट गोल हो सकता था था थोड़ा सा इस ओके कोशन वीडियो होता रहता दीना अना राना मारे साथ है मैंस देख रहे है श्चांग भाई दित्य पांड़ा एंड कोशन वीडियो थैंक्स अलॉट फॉट पहाडी प्रदोस एंड कीप सपोर्टिंग फुट बाल तिल दी एंड यहां पर भारती किलाडी काफी अ भारती कखलाडी प्लीर्स काफी अच्छा कोशिश कर रहे हैं मैच को जीतने के यहां पर पांच मिनट बचे है और बाल को थोड़ा बहार बार फेका जा रहा है 21 नमबर के लाड़ी निखेल बाल को बाल को बार फेका काफी जादा बॉल निक्खिल भाई के पास दिखाई दे रही है मैन अफ दा मैच कहीं है तो नहीं ले जाएंगे सहल से रह गया शवशांग भाई यह सहल से रह गया यार बहुत ही बड़िया मैस था बहुत ही बड़िया शॉट मिला था अगर मार देते थोड़ा दबा के तो गोल हो सकता था मंगोलिया के गोल कीपर को देखा था क्या हवा में गोल मोल हो गया पुरा पुरी कोशिश की उसने बचाने की पर अच्छा हुआ टचोट की फ्रेम के अंदर नहीं मारा फ्रेम के अंदर मारा होता तो शायद नहीं बचा पाते हैं इंडियन गोलकीपर के बास बॉल आ चुकी है इंडियन गोलकीपर ने बॉल डिफेंस को दे दी है डिफेंस बॉल को आराम आराम से खेलते हुए डिफेंस लाइन पे बॉल को चला रहे है धीरे धीरे आगे बढ़ाएंगे और पास नमबर खिलाडी के पास जिनकन भाई के पास बॉल आ चुकी है तेस नमबर खिलाडी बॉल को बहुत ही अच्छी तरीके से बॉल को पास कि आफसाइड दे दिया है पंदरन नमबर खिर्लाड़ी को आफशने दे दिया उदहांधा भाई की दूसरी आफ़सेड़ होगी उदहांदा भाई क्या कर रहे हो उदहांधा भाई देख तरो यार आफसाइड यहां भे गुल की पर से शुरू हो болr 요 इंडिया थेता जो और और ऐनिग किसी और ने की होगी यहां पे बॉल बहाद जा चुकी है दोस्तों पॉसेशन वाइज इंड्या का गेम काफी सही है पासिंग अच्छी तगड़ी पासिंग और पॉजेशन काफी अच्छा चल रहा है इंडिया गा और मान कर चलो जिसकी पॉजेशन अच्छी होती है ना बॉल की वो टीम जादा चांसे होती है 80 तो 90 परसंट की वो जीती है यहाँ पर 8-18 हो चुके हैं और यहाँ पर 2-0 का स्कोर सिर्फ 2 मिनट बचे हैं फिर हाफ टाइम होगा दोस्तों 2 मिनट और बचे हैं फिर हाफ टाइम हो जाएगा फिर आप पानी मानी पीने जा सकते हो और फिर तुरंत वापस आ जाना 20 लोग हमारे साथ लगातार यह मैस देख रहे हैं इंडिया वर्सेज मंगोलिया यहां पर भारती खिलाडी पूरी कोशिश करने यहां पर पास नंबर जिंगन भाई ने बहुत ही शांदार तरीके से क्रॉस पास दिया इंडिया ने रिसीव किया और यहां पर मिट फिल्डर्स के बास बॉल आ चुकी है वापस से बैक पास जनवर भाई केesto बॉल पास नंबर खिलारी जनगन भाई के पास बॉल और यह लंबा लेफ्ट विंगर को पास और यहां पर अफर सेट देती आफ सेडों बार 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 पर चार आफसाइड हो गई है इंडिया की उधानता भाई इतने उत्सुक मत हो जाओ यार मज़ा तो आ रहा है भाई कर सकता हूं मैं ट्राइ इंडिया वर्स पाकिस्तान का मैच मैं करूंगा आउन भाई गुड एफर्ट्स थैंक्स लॉट विशाल भाई भाई हो सकता है बह कि फाउल और रेफ द्वारा फॉल दिया गया कि इडियो के वस्बाल यहां पर फाउल हो गया दोस्तों मंगोलिया से ऑफसाइड नहीं ली गए लिंक से चले बाते हसता नीची किसी के उपर क्रिकेट करो तुम विकेट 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 तो यहां पर मैच शुरू होता हुआ डिफेंस के पास बाल है डिफेंस ने बाल दे दी मिट फिल्डर्स को मिट फिल्डर्स ने वापस डिफेंस को जिन गन भाई के पास बाल आ चुके जिन गन भाई ने एक लंबा पास डाला और यहां पर थोड़ा समलने सहल भाई समलते रह गए और तुर्ण पास दे दिया और यहां पर पंदर नंबर के लिए काफी अची बॉल बनाई तो थी पर थोड़ी जादा तेज देदी थोड़ी जादा तेज देदी जो की सीरा गोल की पर अच्छे से रीच कर सकता था थोड़ा फास्ट पास डाल दिया बहुत जादा उदान्दा भाई के पास एक अच्छी बॉल नहीं आ रही है पंदरा नंबर खिलाडी के अच्छी बॉल नहीं आ रही हर स्पोर्ट को शिशांग मैं दोनों ही देख रहा हूं क्या वाद है इनीड मोर गोल येस विशाल भाई को गोल चाहिए इंडिया टीम गोल करो अरे भ प्लस फॉर मिनिट यहां पर अटेम्ट कर दो नहीं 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 थोड़ा सा लेट करती हो दानता भाई ने क्रॉस देने में जिसकी वज़े से भारत को एक गोल चूड़ गया भारत से प्लिख उकंग इससे में यहांव भाई ब्लीग ब्लू जैस्या से लेट्स प्लेः फुट बाल लेत्स सब्स नत Healthy पला करो ौडीशा होकी है इदर हम थो सभी भी चल रहा है तक भुवन एस्पनेश्वर में हॉक्या है फीड़u चल रहा है देख रहा है नियर्फ देखा जाए तो उड़ी सा काफी एक्टिव हैं चीज़ों के लिए एस कंपेटो दिल्ली, मुंबाई इधर तो ग्लैमर ही ग्लैमर है बस फुटबॉल पर इतना कोई फोकस नहीं है है दिल्ली के कलबस पर उतने अच्छे नहीं है उक्के उक्के हैं यहाँ पर दिखावटी पन जादा है यहां एक एस नमबर निकल भाई के पास बाल बैक पास कर दिया जिंगन भाई के पास बाल पहुँच चुकी है डिफेंस के पास बाल आ गई है और यहाँ जन्वर भाई से बाल आगे निकली और यहाँ पर left winger को ball pass कर दिया और बहुत ही शांदार तरीके से ball को निकाला बट मंगोलिया के defense ने ball को अपने पास रख लिया और यहाँ पर गोल की पर ने एक लंबा shot मारा है team India के player के पास ball नहीं सीधा मंगोलिया के player के पास ball पहुँची है और यहाँ पर team India के पास ball आ चुकी है थोड़ा सा दवाव बनाया मंगोलिया player के उपर और मंगोलिया player ने ball दे दी 2-0 का score 4 minute का extra time है यहाँ पर 2 minute का extra time खतम हो चुका है 2 minute का बचा है दोस्तो ball आ चुकी है 7 number खिलाड़ी के पास इंडिया के player काफे चा केलते हुए ball को एक लंबा cross मारा है और यहाँ किस नमबर खिलाड़ी निकल भाई receive कर सकते थे इस ball को बढ़ नहीं कर पाए sorry बोलते हैं वे अपने team mate को यह बहुत ही बढ़िया cross दिया था बढ़ थोड़ा सा line पर ही दिया थोड़ा सा और आगे होता तो निकल भाई शायद रोख लेते कोई बात नहीं blue tigers are playing a wonderful game for team India please support them guys they are playing a wonderful match 22 लोग हमारे साथ देख रहे हैं please हमारे साथ ये football के match से जरूर देखना हम साफ championship की commentary बहुत तंदार तरीके से करेंगे आग लगा देंगे दोस्तो प्लीज पसा आप लोगा प्यार और support चाहिए अगर वो मिल जाए तो फिर देखना पहाडी प्रिदर्स कितना आगे जाते हैं और football को कितना आगे लेकर जाएंगे एक साथ देखेंगे दोस्तो watch long with पहाडी प्रिदर्स one minute left guys इसकुछ चंद सेकंड रह गए है एक मिनिट बचा है यहाँ पर match बहुत अच्छी तरीके से चलता हुआ एक इस नमबर निखिल भाई के बास बाल निखिल भाई ने बाल पास किये साहल भाई को साहल भाई लेके भाग रहे हैं और defense को पास कर दी defense मिश्रा भाई के बास ball मिश्रा भाई ने आगे दे दिया है आगे लाइन पर ball को खेला left finger के बास ball वापस से midfielder को बेजा और यहाँ पर center पर जगे खाली होती भी दिख रही है यहाँ पर पास नमबर खिलाडी ने जगे बनाई defense के बास ball defense खाली ball को दे दिया है गोल कीपर के बास गोल कीपर ने एक लंबा shot मानने के बज़ाए जिंगन भाई को ball बास कर दी है और यहाँ पर एक बहुत ही shot pass केला गया defense defense के थरू यहाँ पर एक और one touch बनाने की कोशश और यहाँ पर पूरा खाली यहाँ पर गोल कीपर की समझदारी मंगोलिया की गोल कीपर की समझदारी D से बाहर आके ball को clear किया उन्हें पता था कि अगर यह ball गलती से run लेने को मिल गया तो सहल भाई छोड़ेंगे नहीं सहल भाई के लिए ball बहुत easy हो जाती यहाँ पर गोल कीपर आ गए थे सई टाइम पर और ball को clear कर दिया बाहर की दरफ सहल भाई का निवाला छीन लिया गोल कीपर मंगोलिया के हम यार विशाल भाई अच्छी चीजे में मज़ा आता है यह चार मिर्ट का extra time इंडिया का पूरा back pass कर रही है अटाक नहीं अभी भाई एनर्जी बचा रहे है शेशांग भाई अभी एनर्जी बचा रहे है क्यों फाल तो में energy लगाएं अगले game से लगाएंगे रेस्ट के बाद ठकने दे रहे हैं अभी इनको अभी ठकने दे रहे हैं मंगोलिया को ठकने दो अपनी एनर्जी वेस्ट मत करो वाइंडिया नॉट एक्स्टा टाइम क्यों भाई क्यों एक्स्टा टाइम में एक्स्टा टाइम में एक्स्टा टाइम में एक्स्टा टालनी अभी पूरा मैच बचा पड़ा है 45 मिनिट का मैच है उसमें डालेंगे तो गाइज यहां पर आप 15- schizophrenia के लिए रुख गया है तो भाई बहुत ही बड़ी बड़ी आपने जी चले बहुत ही बड़ी बड़ी च्छ चले बहुत ही अच्छा पास देखने को मिलाः यहां पर गोलकीपर ने भी कमाल कर दिया दोनों ही गोलकीपर काफी जादा अच्छे लग रहे हैं देखा जाए सोच भी इन लोग की काफी जादा आगे तक है जब लग रहा है कि प्लेयर सामने आ रहा है तो तुरत भाग के आ जा रहे है रियाक्शन टाइम बहुत अच्छा है सहल भाई ने कमाल कर दिया सहल भाई का ड्रिबलिंग स्किल देखकर तो दिल मतलब अच्छा हो गए अभी तक भाई सुनील छेतरी जादा दिखे नहीं है गेम में सुनील छेतरी हमारे स्टार प्लेयर अभी बच्चों को खिला रहे हैं अभी खुद नहीं खिल रहे हैं जब वो खेल ले पाएंगे तब असली मज़ा आएगा तो आई होक कि आप लोगो पहाडी ब्रिदर्स की ये लाइस्ट्रिमिंग अच्छी लगए हो अगर आप लोग चाहते हैं फुटबॉल ऐसा ही होता रहे तो प्लीज सपोर्ट पहाडी ब्रिदर्स अदरवाइस मज़ा नहीं आएगा दोस्तों ठीक है आप लोग सपोर्ट करेंगे तब ही मज़ा आएगा अदरवाइस मज़ा नहीं आएगा सारा मज़ा किरकिरा हो जाता है जब तीन या चार लोग देखते हैं बट अभी 20-25 लोग देख रहे हैं अब इंडिया में फुटबॉल देखने वाले आज भी जिन्दा है आज भी फुटबॉल में सपोर्ट किया जा रहा है भारती ये उतारवाइस ये गुड परफॉर्मेंस कोशिश अच्छी की है और गोल डिजर्फ करती है टीम इंडिया मेरे इसाब से कुछ बहायारी है टेंशे मतलब सब अच्छा हो अब यहां पर एक बार देखते हैं किस किस ने क्या क्या किया है है यहां और एक बता दें किस किस में गॏल मारे हैं किस किस के लिए मैं मंगोलिया की गोल देख रहा हूँ जबकि मंगोलिया ने तो गोली नहीं बारा ठीक है तो यहाँ आप देख सकते हूँ शांकते भाई ने मारा है समात भाई ने मारा है 15 मिनट और 2 मिनट के अंदर थोड़ी देख में हाफ टाइम खतम हो जागा 30 मिनट मैक्स हाफ टाइम रहने वाला है उसके बाद पहाड़ी प्रिदर्स आपके साथ आएंगे और सपोर्ट करेंगे फुट बॉल फुट बॉल इंटर कॉंटिनेंटल कप अपने ही हाथों में रहना चाहिए दोस्तों मैं नहीं चाहता है कोई और कंट्री हमसे हमारा इंटर कॉंटिनेंटल कप छीन के ले जाए हमारा है हमारा था और हमारा ही रहेगा कोई छूके तो दिखाए स्लाइट टेगल मार देंगे यह हैड़ पे बॉल मार देंगे हमसे मत चीनना बड़ अमेजिंग फ्रॉम आर यंग प्लेयर सहर एंचाकते बोथ हर डूट येस दिलेश भाई अंधा टाइम हुआ अंधा टाइम हुआ अंधा कह रहा हूं समझ यह शशांग इसलिए रियाक कर दिया कोई नहीं यह बुट परफॉमेंस विशाल भाई अच्छी चीजे में मजा आता है यह 26 पीपल आ वाचिंग दे मैच और अभी हाफ टाइम चल रहा है दोस्तों जैसी हाफ टाम हो जाएगा हम लोग सपोर्ट करेंगे इंडिया को अगेंस मंगोलिया यह समय कट क्यों नहीं जाता यह 30 मिनट जल्दी क्यों नहीं खतम हो जाते बड़ अभी प्लेयर्स को रेस्ट भी ज़रत है दोफ्तों प्लेयर्स को रेस्ट नहीं मिलेगा तो वो खेलेंगे कैसे तो तर रेस्ट टाइम इस अबाउट टो वर सून बिलकुल फाइड अप हैं आज पहाडी ब दस इस लाइब स्ट्रीमिंग को और आगे बढ़ाएंगे सेकंड हाफ गुड ब्रो हाट टैमर बस तो विशाल भाई विशाल भाई भी हमारे साथ हैं पूरे टाइम तक सपोर्ट करते रहे धन्यवाद विशाल भाई आपका ऐसा ही योगदान शशांग भाई का योगदान और निलेश पॉल भाई का योगदान पहाडी प्रिदर्स कभी नहीं कोई बात नहीं let's play football let's support football and let's football guys please stay tuned with Pahadi Brothers do not miss the live streaming if you miss it you will regret it तो दोस्तो थोड़ी ही देर में मैच शुरू हो जाएंगे और आप लोग फिर से दिल्चस्मी से इस बहतरीन football को देख पाएंगे तो दस तेरा लोग हमारे पास चुप चुप के आ रहे हैं और चुप चुप के जा रहे हैं ना कोई subscribe कर रहा है ना कोई हमें appreciate कर रहे हैंग football के इतने इतने लोग हैं जो कोई support नहीं कर रहा है क्रिकेट के पीछे मरे पड़े हैं सब के सब कोई appreciate नहीं कर रहा है बट कोई बाद ने आप appreciate करो या ना करो भी विर्फ support football till the end हम पहाडी ब्रदर्स हैं हम लोग पुरी कोशिश करेंगे football को उनकी पहचान दिलाने की badminton को हम पहचान दिला चुके हैं दोस बैडमिंटन को पहचान दिला चुके हैं काफी जादा लोग support करते हैं अगर इंडिया के ना करे तो Malaysia के हमें support करने लग जाते हैं इंडोनेशिया के लोग हमें support करने लग जाते हैं बैडमिंटन में की भाई PV संदूक तुम खेलो हम साथ हैं बहार की कंट्री हमें सपोर्ट करती है इंडिया के कुछ बहतरीन लोग हैं जो बैन मिंटन को आज भी सपोर्ट करते हैं निले इसपोर भाई शेशांग भाई और भी अंशु कुमार अदित्या भाई थैंक्स लोट फॉर एवरिवन बट मलेशिया और इंडोनेशिया भी अब नारे लगाने लग गया लक्षे भाई का किदाम भी भाई को सपोर्ट करते हैं और क्या चाहिए तीस लोग हमारे साथ लगातार बैठे हुए हैं धन्यवाद और फिर उसके बाद हम लोग बात करेंगे असली मैच की तह भी हाफ टाइम चल रहा है धोस्तो जैसे हाफ टाइम खतम होगा फिर आग लगेगी फुटबॉल फील्ड में जब भारत और मंगोली आमने सामने होगा यहाँ पर थोड़ी सी सांस लेने का समय दे देते हैं हम उने है ना जैसी वो सांस वास ले लेंगे फिर हम लोग आग लगा देंगे फील्ड में अपनी कमेंटरे के साथ इंडिया के भाई जिंगन भाई ने कमाल कर दिया बहुत ही बड़िया वड़िया सेफ किये अनवर भाई को पैनल्टी मिल सकती थी उसके बावजूद भी उन्होंने स्लाइट टेकल मारके का पैनल्टी दे दूँगा बट गोल नहीं जाने दूँगा अपने रहते फिर मिश्रा भाई ने भी काफी अच्छे पासस किये निखिल भाई के पास बॉल पोजेशन काफी अच्छे दिख रहा है क्या पता एड दी एंड भाई कोई बाईक मिल जाए उदानता भाई कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए कोशिश काफी की और भाई से काफी ज़्यादा वो हुई है अच उदानता भाई से बहुत ज़्यादा आफसाइड हुई है देखा जाए तो चार में से तीन आफसाइड दो भाई ने अकेले कर दी छेतरी भाई का गेम फर्स्ट हाप में नहीं दिखा सहल भाई ने भी दमदार परफॉर्मेंस दिखाई है अपने गेम की 32 किलोमेटर पर आर की स्पीड से भागते वे फुटबॉल की फील्ड में हलो बैक अगें मॉल कंटालिया इस बैक अगें गाईज और यहाँ बे दो जीरो का एक शांदार स्कोर ही या फिर नहीं कर पाएगा लेबनन के साथ इंडिया का मैच थोड़ा टकर का होगा मंगोलिया को तो मुझे लग ही राता कि हम हरा देंगे और भी दो कंट्रिया हैं जिनको हम हरा सकते हैं थोड़ा टफ अे हरा देंगे भट जो लेबनन हैं उसकी रैंक हम से अच्छी है वो हमारे बड़े बड़े ऑपोनेन 21st को हरा चुका है जिन से हम हरे उनको हरा चुका है इस वज़जे से उसकी रैंक अच्छी है तो लेबनन से डरने की ज़रत है जो मैच शायद 15 तारिक को होगा तो पहाड़ी ब्रदस के साथ लेबनन वर्स इंडिया को सपोर्ट करने में कोई कमी मत रखना आगे के दो मैच भी टफ हैं बट वो सूपर टफ है इतना उमीद मत रखो हाई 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 no chance सेहल अबदुल सहमद शागते वो निलेज भाइ इंडिया औस्टौलिया को 200 के नीचे रोकेगा नहीं स्टंबल प्लियर नहीं मुझे नहीं लगता कि क्रिकेट में कुछ होने वाला है क्रिकेट में कुछ नहीं होने वाला भाई जब मारे बड़े बड़े दिग्गेज प्लेयर तेरा चौदा में हार रहे हैं तो कैसे चले हैं विराट कोली चौदा रन बना रहे हैं और बड़े बड़े खिलाडी शम्मी भाई गिल तेरा चौदा पंदरा सोला जड़े जाने फिर बीज़त रख ली 48 रन बनाएं दो रन और बना ले तो पहले प्लेयर वो बन जाते पर किस्मत का खेल ही है सारा दोस्तों ये किस्मत का ही तो खेल है कि दो रन बनाने वाला इतिहास में नाम रच सकता था अगर दो रन और ले लेता था तो खाइस थोड़ी देर में फुटबॉल आने वाला है इंडिया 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 25 लोग हमारे सार रेगुलर बने हुए हैं धन्यवाद भाई हैं क्या क्या है इंडिया वर्ल्ड कप में कौलिफाइ करेगा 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 मॉल गंडालिया नहीं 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 अभी नहीं थोड़ा करो इंतजार 2-0 का एक शांदार स्कोर स्टार्टिंग 11 होने वादे हैं मेरे इसाब से आधे गंटे का ब्रेक होगा थोड़ा सा सबर कीजिए जैसे ही आएगा आपको बिलाया जाएगा तीस लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं अटेंशियम मतलो दोस्तों सपोर्ट करो पहाडी ब्रॉदस को और अगर दोसों पे भी रोख दिया तो 370 का टार्गेट मिलेगा फोर्ट इनिंग में अगेंस टेडली ऑस्ट्रीलियन बॉलिंग अटाक वहाई यहाँ पे क्रिकेट मत फैलाओ यार क्रिकेट का राय तो अरड़ी फैला हुआ है और मत फैलाओ प्लीस माफी चाहूँगा मैंने बोल दिया हुगा ऐसी देखने के लिए चला गया हूँगा मैं उचुकता रहती है मेरे अंदर मैंने चेक कर लिया प्लीस क्रिकेट की बाते इतनी मत करो और गोल चाहिए और गोल चाहिए दोस्तों रुको मत और गोल मारेंगे यहाँ पर मैंच थोड़ी ही देर में शुरू हो जाएगा हाफ टाइम खतम होने वाला है दिल थाम के बैठ जाओ पॉपकॉर्ण शॉपकॉर्ण ले लो पेपसी एपसी पी नहीं है तो पी लो फिर मत कहना मन भाई है न टाइम नहीं दिया दस सब्स तो गो और 67 के तो सब्सक्राइबर सरनार के हैं यह तो पूरा योगदान दिनी कोशिश कर रहे हैं थीस लोग आए हैं बहुत खुशी होई है मुझे पांच सब्स जादा की अमीद नहीं थी जो कि हमारे ही सब्सक्राइबर है मुझे लग रहा था कि वह यांगे बट नाओ दे आर सबोरिंग दे आर सपोर्टिंग फुटबॉल बहुत अच्छा लग रहा है 25 से 30 भी बहुत बड़ी बात है फुटबॉल के लिए बहुत बड़ी बात है कि हमारी स्ट्रीम में 25 से 30 आ रहा है इसका मतलब वहाँ पे आ रहे होंगे 18-20,000 लाइब मैचस में 18-20,000 आ रहे होंगे अगर हम लोग दिखाने वाले हैं साफ चैंपिंशिप जो की बहुत ही प्रिस्टीजिस टूर्नमेंट है एंड इंटर कॉंटिनेंटल का हर एक मैच जो भी भारत का होगा वो दिखाया जाएगा तो प्लीज उस मैच को देखना ना भूले कुछ खालो विशाल भाई मैच देखना फ है और विशाल भाई आप इह वरत रख रहे हैं कि जब तक भारत और बहुंड से जीते का नहीं तो वह खाना नहीं खाएंगे तो अगर विशाल भाई कह रहे हैं कि अगर तीन गोल नहीं मारे तो आज से खाना वं फिर्फ पी एक उज़न भाई पानी प् Politics रहेंगे बाई मंगोलिया के साथ अच्छा होगा मंगोलिया अभी भाई अब करेगा अटायक मुझे लग रहा है तो गाइज यहां पर दिखाई दे रहा है सब्सिट्यूट खेलते खेलते बहार आ चुके हैं अब टीम इंडिया अंदर पहुंच चुकी है यहां पर पोजेशन की बात की जा दी गई बात करें शौट अन टार्गेट मंगोलिया का तो एक ही रहा शौट अन टार्गेट की बात करें तो सिर्फ एक ही शौट अन टार्गेट लगा मंगोलिया के गोल जीरो है और भारत से काफी पीछे हैं मुझे नहीं लगता कि भारत के आगे आज इस मैच में मंगोल ना सची दोस्ती, ये हुई ना सची भक्ती फुटबॉल के लिए, ऐसे ही सच्चे भक्त चाहिए हमें फुटबॉल के लिए कि फुटबॉल को बे इंतहा प्यार करें फुटबॉल प्लेयर्स को रिकागनेशन दिलाने में मदद करें आज जीतने के बाद हर कोई स्टेटस लगाएगा सुनी छेतरी भाई की फोटो लगा लेना कहीं भी कुछ भी लगा लेना और इंडिया के मैच का रिजल्ट अपने इंस्टाग्राम स्टेटस या वाटसेप स्टेटस में लगा हो ता कि जो लोग अज्यानता में जी रहे हैं फुटबॉल के बारे में नहीं पता हुने कि भाई इंडिया क्या कर रहा है फुटबॉल में कुछ नहीं कर रहा है उन्हें बता हो कि हमने इंटरनाशनल मैच जीता है चाहे इंटरनाशनल फ्रेंडली चल रहा हो कोई बात नहीं बर हम लोगों ने ये मैच जीता है हमने सामने वाले प्लेयर्स को पसीना बहा के हराया है खून पसीना एक की है दोस्तों कम बात नहीं होती हाफ टाइम खतम होता हुआ दिखाई दे रहा है प्लेयर्स अपनी अपनी पोजिशन लेते हुए गेम को शुरू करने वाले है थोड़ी देर मैं बताता हूँ जैसे गेम शुरू होगा फाई एफसी एशिया कप में क्वार्टर फिनाले तो खेल ही सकते हैं जरू खेलेंगे फाई मंगोलिया इस वीक टीम विद 183 वर इस नेक्समाच अफ इडिया प्रूंटीम तैफून थे नेक्समाच इस आर फ्रूल्थ जून फिफींट जून और एटींट जून ठीक है त्वेल्थ जून को भी एक मैच होगा फिर फिफींट जून को होगा यहां पर इंडिया काफी एचे पासिंट करता हुआ छे नमबर खिलाडी सत्रा नमबर खिलाडी ने बहुत ही शांदर पास दिया वर्ट रेसीव नहीं कर पाए दस नमबर खिलाडी सहल भाई और यहां पर भारती खिलाडी को गिरा दिया यल्लो काट दिया तीन नमबर खिलाडी को यलो कार्ड दिया, तीन नमबर खिलाडी को, सुनील चेत्री भाई को पीछे से धक्का दिया, तीन नमबर खिलाडी, काफी जाता गुस्सा हो गए है, जान बुचके सुनील चेत्री भाई शो की तो, इंटेंशनल, और भाई, सुनी मार दी, कोई ही मार दी भाई ये तीन नंबर खिलाड़ी को यलो कार्ड पुरे वो द्रोज फाल तो में भाई फाल तो में कोई वो नहीं था इंटेंट पता नहीं क्या भागते भाई सुनील शेत्री के मूँ पे मारा कोई ही देख लो ऐसे होता है कि उन्हें पता है कि आगे जाकर यही करना है आगे जाकर क्या करना है आगे जाकर भाई को हराने किसी तरह है तो सुनील शेत्री को इंजड कर दो ये चाला की होती है भाई फुटबॉल में जो स्टार प्लेयर है उसको हटा दो फीफा में भी तो नेमार को इंजर्ड कर दिया था ताकि वो जीत ना पाए और भाई बिचारा इतना रोया था उसके मतलब हिल नहीं पा रहा था उसकी कमर में इतना भेंकर इंजरी दी थी उस बिचारे को वो आज़े मुझे दिन्याद है ब्राजील और वो बंदा 11 दिन बाद भी खड़ा नहीं हो पाया उसके बावजूद कहरा था है मैं फाइनल खेलूँगा तुम सेमी फाइनल किसी तरह है तुम किस दरह कोटर फाइनल क्रोस करो मैं ज़रूर कھیलोंगा सेमी फाइनल मैं ज़रू क्ईलूंगा पर कोटर फाइनल या रब सेमी फाइनल तक नहीं पहुच पाई थी टीम ऐसा को चुछ हुआ था बहुत पहले की बाट है यहाँ पे इंडिया काफी अच्छा अटाकिंग मोड आन करते हुए मंगोलिया के उपपर हमला कर रहा था बट हमला एक्जीक्यूट नहीं हो पाया डी के पास गए डी के पास अंदर काफी जादा इंटरसेप्शन हुए और फिर बॉल क्लियर हो गई 844 हो चुके हैं प्लीस सब्सक्राइब तो चैनल अगर आप मैस देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मैच पहुँच चुका है 48 मिनिट के अंदर 19 लोग हमारे सब मैस देख रहे हैं वा हाफ टाइम पे 30 और मैच के टाइम बठा रहा ये क्या गड़बड है दोस्त ये कौन सा मैच है मैच के टाइम पे होने चाहिए ज़्यादा हो रहे है हाफ टाइम के टाइम पे होने चाहिए कब ये तो कुछ अजूबा चल रहा है हमारी लाइच स्ट्रीमिंग में तो मैच इंडिया वर्स मंगोलिया का 48 मिनट के अंदर पहुँच चुका है आगे बढ़ता जा रहा है धीरे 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 टिक टिक जैसे हो रही है वैसे दिल की धड़कने बढ़ती जा रही है मंगोलिया पूरा तरह किसे डिप्रेशन में जा चुका है क्या अटैक कर पाएगा मंगोलिया क्या आटेक कर पाएगा यहाँ पर भारत ने बहुत ही शांदार हेड लिया है और यहाँ पर डिफेंस के पास बाल डिफेंस ने बाल कीपर को दे दी इंडियन प्लेयर्स तेनात हो चुके है डिफेंस के पास बाल है इंडियन प्लेयर भाकते बे आए थोड़ा सा प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं और यहां पर बचा लिया बहुत ही भेंकर शूट मारा है इंडियन डिफेंस में बॉल को क्लियर किया मंगोलिया के प्लेयर यहीं पर खड़े थे बॉल को काफी अच्छे तर प्रोटेक करते हैं मंगोलिया प्लेयर बॉल को बैक पास कर चुके है एक लंबा क्रॉस बनाएंगे मुझे लगता है यहां पर छोटा सा पास दिया छोटा पास एक अगें शौट शौट पासे चल रहे हैं एक लंबा क्रॉस राइट विंगर को दे दिया चाड नमर ख्लाइन ने छोटाई पास की इंडिया के डेफेंस के बास बॉल आ चुकी है सुनेरमाखवा गवाया मंगोलिया ने यहां पर मंगोलिया के बास फिर से बॉल आ चुकी है मंगोलिया के प्लेयर खुदी गिर रहे हावा में और यहां पर पास दे दिया गया मंगोलिया के लेफ्ट विंगर को लेफ विंकर ने क्रॉस बनाय अंडिया के प्लेएर के बास बास ब़ो ए गलत पास मंगोलिया दोहरा और यह भारी पड़ने वाला है मंगोलिया को यहां पर अ टैक मूड आन हो चुका है भारत का और यह बहुत ही शांधार तरीके से बास को 17 नमबर खिलाडी की बस बॉल आ गई है और यहांपे क्रोस बना नहीं कोशिए और इतना बढ़िया पास मिस कर दिया यह 17 नमबर खिलाडी चागते भाई ने क्या कर दिया इतना प्यारा मैस था यार इतना प्यारा था आप अटेम्ट खुद ले लेते यार, खुद ले लेते, पूरा मौका था आपके असरेटम्ट का, नई, एंगल सही नहीं था, लेफ्ट पैर पर बॉल थी, एंगल सही नहीं था, सॉरी, my bad, पर क्रॉस थोड़ा देखके कर लेते यार, जब अड़ दस्तिया क्रॉस क्यों किया, जब पीछे डिफेंस आ रहा था था, गो इंडिया, बढ़िया मैट चल रहा है, यहाँ पर कॉर्णर लेने जा रहे हैं, साथ नमबर खिलाडी थापा भाई, थापा भाई ने यहाँ पर बॉल को पास करने की पुरी कोशिश, जिंगन भाई भी तयार है, हेड मारने के लिए, और डिफेंस ने, मंगोलिया के, और यहाँ पर बॉल आ चुकी है, इंडिया के, डिफेंस के बाद पहुंच चुकी है बॉल, बॉल को गोल कीपर को खिलाया गया, इंडिया को अपने गोल कीपर पर काफी भरोसा है, डिफेंस की बजाए गोल कीपर को बॉल पास की, यहाँ पर फिर से गेम चलता हुआ विशाल रणा और गोल क्यों नहीं आ रहा है क्यों नहीं हो पारे गोल प्रीज डू इट मेक इट 5-0 विशाल भाई ने कसम खाई है कि अगर तीसरा गोल नहीं हो तो खाने का एक निवाला नहीं खाएंगे तो भाईयों गोल मारो विशाल भाई भूके ही चले जाएंगे विशाल भाई की भूक को खतम करो एक गोल और मारो विशाल भाई बहुत कटर है विशाल भाई ने कह दिया तो खाने का एक निवाला नहीं डालेंगे मूँ में विशाल भाई को भूक लग रही है भाई खाना खिलाओ टीम इंडिया एक और गॉल मारो यहां पर भारत के कीपर के पास बहुत ही शांदार तरीके से बॉल आई और भाई ने एजली कैच कर ली काफी डिफिकल्ट हो रहा है मैच 13 के हमारे खेमे तक पहुँच रहे हैं गुर्पीद सिंग सांदू आराम से बैटके कुछ चबा रहे हैं चुईंगम खा रहे हैंगे सीरियस मोड आउन कर चुके हैं गुर्पीद भाई अपना बॉल आ चुके टीम इंडिया के बस यहां पर मिट फिल्डर्स की तरह है डिफेंस पूरा टीम डिफेंस केल रहा है सिर्फ दो स्ट्राइकर हैं मंगोलिया के फ्री गूम रहे हैं बाकि पूरी टीम डिफेंस में चिप की हुई है यहां पर एक बहुत ही शांदार शॉट टीम इंडिया की गोल की पर ने बाल को अपने बास रख लिया है ब्रो नौवग देजोविक इस प्लेंग तोडे स्कूर वन वन थैंक्स अलोट स्टमबल प्लेयर फॉर अपडेट बदेट अभी लेट्स फुट्बाल गाइस सपोर्ट फुट्बाल ठीक है फुट्बाल को सपोर्ट कीजिये सपोर्ट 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 इंडियन फुट्बाल माच 53 मिनिट के अंदर माच पहुँच चुका है मंगोलिया के पास बॉल आ चुकी है मंगोलिया ने बॉल पास कर दिए डिफेंस को डिफेंस वाले प्लेयर देखते हैं लॉंग शॉट खेलेंगे हैं शॉट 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 पास किया है पीछे वाले डिफेंडर को डिफेंडर ने बहुत ही डिफेंडर ने बहुत ही शांदार पास किया बर्ट यहाँ पर हेड लगा दिया टीम इंडिया ने और बॉल को क्लियर कर दिया है यहाँ पर बॉल रोक नहीं पाया मंगुलिया के प्लियर और यहां टीम इंडिया ने इंटरसेप्ट करके बॉल को अपने ही टीमे मार दिया यहां पर बॉल को पास कर दिया गए यहां से जो हमारे प्यारे से प्यारे से प्यारे से राइट लेफ्ट विंगर है वो निकल चुके है प्राइवेट प्राइवेट जो कंपनीज है वही सपोर्ट कर रही है अब हीरो देखो प्राइवेट है वो सपोर्ट कर रही है स्पॉंसर के है पुरा गोर्ववर्मिns पतानीगी कप करेगी स्पॉंसर इतना पैसा कब आएगा गोर्वरॉंड के बास पैसा लेना जानती एक कौर्ववर्मिंट देना नहीं फुटबॉल इसी कारणों से पीचे है यहां पर बहुत ही शांदा दरीके से बाल को पास किया गया हम भारत के पास बाल आ चुकिया और यहां गोल आफसाइड दिया गया है मेरे सबसे भारत को मिल गया आफसाइड सब्सक्राइड आफसाइड आफसाइड गडबड़ हुई मंगोलिया को एक दो चानल दे रहे हैं जीतने का सिक्स्टी सेवन के हो चुके है मैस थोड़ा सा बोरिंग चल रहा है चब तक मज़ा नहीं आएगा यहां पर मैंच फिर से टिकी टाका चल रहा है टिकी टाका कभी कोई पीछे बैक पास्थ दे रहा है टीम इंडिया आराम अराम से खेल रही है कोई अटाकिंग मूव नहीं बना रही है भी टीम इंडिया इस से बहतर खेल सकती है I don't know why but they are playing slow और यहां पर एक बहुत ही बढ़िया मौका टीम इंडिया के पास एक बढ़िया शॉट नहीं क्रॉस बन सकता था यहां पर आज उदानता भाई क्या कर रहे हैं समझ नहीं आ रहा है उदानता भाई का आज गेम मुझे पसंद नहीं आ रहा है बिल्कुल भी क्या बढ़िया पास निकाला है हील पास दिया और यहाँ पर उदानता भाई ने सब बरबाद कर दिया यह क्रॉस मार सकते थे बट क्रॉस नहीं मारा सहल भाई का पास एक नमबर सहल भाई का पास एक नमबर गाईज वाट अ ग्रेट प्लेयर सहल भाई है पासिंग तो मज़ेदार बना दी दिया देखकर ही दिल पानी पानी हो गया यहाँ पर जिंगन भाई डिफेंस के मामले में नमबर वन और सहल भाई मिडफिल्डर कमाल के अभी सुनील छेतरी का भी गेम प्ले इतना दिखा नहीं यहाँ पर ड्रिफल करते हुए पास दे दिया छेतरी भाई ने छेतरी भाई मुझे लग रहा है गेम प्ले खिला रहे हैं सबको अभी खुद अपना बीस्ट मोड और नहीं कर रहे हैं सो नमबर खिलाडी के पास बाल सतर नमबर के पास बाल पहुंच चुकी है बाल को बहुत ही शांदर जेगे पे निकाला शूट पास खेलके बाल को अपने पास रघ्वा है भारत ने भारत ने बाल को अतना बहतरी उन्चांस मिला था उदान ता वो सेंटर पर पास देता वही पास ना देकर इतना गलत एंगल पर शॉट मारना बेकार थाया मेरे इसाब से बहुत बड़ी गलती की इस गलती की कोई माफी नहीं होती बहुत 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 प्लेयर को गिदा दिया बॉल मंगोलिया के पास काफी अच्छा पास देने की कोशिश मंगोलिया द्वारा बट कोई फाइदा नहीं हसते भी मंगोलिया के खिलाड़ी 26 नमबर अंदर आ रहे हैं 26 नमबर और 19 नमबर आई गैस टीम इंडिया प्लेयर बदलते हुए टीम इंडिया प्लेयर बदलते हुए स्टार प्लेयर को बाहर बुलाते हैं और वो क्योंकि प्लेयर को अब अंदर भेज रहे हैं क्योंकि जितना वो खेलेंगे उतना वो सीखेंगे जितना प्रेशर में गेम चलेगा उतना भारती खिलाड़ी सीखेगा सीखेगा नहीं तो आगे गोल के से मारेगा तुर इतना वेटरिंग मैच चल रहा था उदानता वो सेंटर पर बाद देना चीए था नहीं दिया यहां सहल भाई और उदानता भाई की जगे आ रहे हैं दो खिलाडी महेश और रोहित महेश और रोहित आ रहे हैं दोस्तों 26 नमबर खिलाडी महेश और 19 नमबर खिलाडी रोहित सहल भाई रिप्लेस हो गए ठीक है सहल भाई को रिप्लेस कर दिये काफ़ अच्छे फॉर्मेशन चलाते हुए गेम को आगे बढ़ाया जा रहा है इंडिया टू जीरो का शांदा स्कोर मंगोलिया से भिड़ते हुए भारत दो जीरो से लीड बना चुका है क्रॉस करने की कोशिश बॉल आ चुकी है और यहां पर गड़ बढ़ हुए एक और स्टीमेक से गले मिलते हुए चहल भाई बाहर बैठे हैं सहल भाई चहल लगा रहा हुए सहल भाई बाहर हो गए हैं दो नए खिलाड़ी अंदर आए हैं जो शीले खिलाड़ी और अंदर आ गए हैं पहले वाले खिलाड़ी अब ठक चुके हैं अदानताında इन सहल आउट और रोहिद और महेश संग इन सबसीर जो इन वोगा वह्याया आजुके हैं आपने मेरा काम आसान कर दिया हुए ओदानता सहाल भाई बाहर हो चुके हैं रोहिद कुमार और महेश बाही सबसीर जो चुके हैं वाई नो चांस फ़र लिस्टिन काला को मिलेगा यार सबकोर्ट मिलेगा आज बहुत बुरा बुरे हो रहा है क्या हो गया मॉल गंठालिय क्या हो गया आपके साथ यहां पर टीम इंडियो का बाल और क्रॉस बनाया उनका कॉर्णर और ज्यादा बहतर नहीं खिल पा रहे हैं थाप भाई के शॉट्स भी बेकार जा रहे हैं थाप भाई ने बस कॉर्णर अच्छे दिये हैं टीम इंडिया को जिताने के लिए उन्होंने पहला स्कोर करवाने में मदद की वह पॉइंट अच्छा था बस उसके बाद उनका गेम ओक्के चल रहे हैं कितना राइम बचा है बचा है उश्याल बचाइब अभी टाइम है काफी है 30-40 मिनट है एक्स्टर डाइम भी जा सकता है मैच 30 मिनट टू बी एक्जाक्ट बाकि उसके उपर जितना मैच जाएगा देखा जाएगा 30 मिनट प्लस इंजिरी डाइम तो फोकस करते हैं मैच की तरफ और आग लगाते हैं लाइव स्ट्रेमिंग पर टीम इंडिया यहाँ पर बहुत ही शांदार तरीके से शाट पासस कहलते हैं आगे बढ़ने की कोशिट बट यहाँ पर बैक पास करके गेम को खोड़ रही है जितना गेम खोलेगा उतना इजी अटाक हो पाएगा अधरवाइस गेम जितना फस्ता है उतना ही रिबाउंड के चक्तर में काउंटर अटैक बन सकता है भारत पे यहाँ चैनमर खिलाडी बहुती स्पीड से निकले 26 नमर खिलाडी को देदी हैं और यहाँ पर क्रוש बनाया अबर मंगोलिया के प्लेइर के पास बॉल आच चुक्य है यहाँ पर टीम इंडिया के पास बॉल आ सकती थी मंगोलिया के सिंगल प्लेयर के बॉल वहाँ से पीछे प्लेइर जगे बिनाता हुआ खकर बनाया कीपर ने बॉल को हाद में बगड़ लिया कीपर ने बॉल को फेका काफी ज़्यादा प्लेयर आगे थे इस बात का फाइदा भारत को हो सकता है पर टीम मंगोलिया का आधी ज़्यादा टीम तो भाई डिफेंस खेल रही है तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ नौ प्लेयर उनके डिफेंस पे खेल रहे है और दो सिर्फ स्ट्राइक पे है एक बहुत अच्छी जगए है ओ माई गॉड है यह अगर पास चला जाता यह पास चला जाता लेफ्ट विंगर को तो मज़ा ही आ जाता और यहां पे था पाई ने बहुत ही शान दर पास और यह क्रॉस बनाया भारत अपनी जगे पे नहीं थे थोड़ा सा मिस्स प्लेस हो गई बाल जहां खड़े थे वहां नहीं आई यार आज मज़ा ही नहीं आ रहा फुट बाल अच्छा जा रहा है बस ऑस्ट्रेलिया का थर्ड विकेट गिर ही नहीं रहा है ऐसे कैसे गिर जाएगा भाई दिन राद मेहनत करते हैं वो लो हम तो आई पेल में चिपके हुए हैं हम टीम टीम इंडिया टीम नाशनल टीम के साथ प्रैक्टिस ही नहीं कर रहे हैं इस ट्रू स्पोर्ट्स लवर चैनल वन वीक गुजर कर तो देखो अच्छा विशाल भाई कह रहे हैं यह चैनल भाई स्पोर्ट से प्यार करता है चाहे होकी हो आर्चरी हो या फिर फुटबॉल हो या बैडमिंटन हो हम लोग जान देते हैं फुटबॉल के लिए अपना समय फुटबॉल बैडमिंटन और भी कई स्पोर्ट्स को दे चुके हैं होकी एक्सपर्ट विशाल भाई भी लगातार होकी देर दिखा रहे हैं चाहे व्यूज आए नाए मैच को पूरा दिखाया जा रहा है थोड़ ऐसा कभी कभी बिजी हो जाते हैं तो बस उस टाइम न बुरा फुटबॉल का वाचिंग मैं कभी सोच भी नहीं सकता था क्यूंकि लोगों को अवेर्नेस ही नहीं है कि इंडिया वर्समंगोलिया भी कोई मैच हो रहा होगा आप तो हमारी स्ट्रीमिंग पर आता हो इसलिए आपको पता है हैलो खुश बरौत हावाई यू खुश खुश बाई हमारे साथ है खुश बाई हमारे साथ है वेर टुवाच खुश बाई पहाडी प्रिद्स के साथ देखो अधरवाई आपको सुस्क्रिप्शन लेना पड़ेगा आई लब फुटबाल विशाल भाई कहरें मैं फुटबाल देखता हूं गुड ऐसा ही देखना चाहीं विशाल भाई येस भाई फ्री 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 इंडिया होकी तो मै advertisements फिर से शुरू होता हो भारत के खिलाड़ी सुनील चेतरी जी ने 26 नमर खिलाड़ी को बाल पास के ड्रिबल करने के बाद भारत को बहार कर दिया क्या भारत को कॉरणा मिलेगा काफी अच्छा पास निकाला चेतरी भाई ने कि दो जिरो का स्कोर अच्छ नमबर खिलाड़ने काफी अच्छी कोशिश की भारती के खिलाड़ी सीधा भागते वे मंगोलिया के चाती पे पैर मारने वाले थे उन्हें धक्का दे दिया और इंडिया के प्लेयर किर गये फुटबॉल में सब है फुटबॉल मुझे बड़ा प्यारा लगता है सपोर्ट में सब कुछ है सब कुछ है I love all sports that's why I support पहाडी प्रदस थैंक्स अलॉट निलेश पॉल भाई love you brother निलेश पॉल भाई को हमने कोई पैसे नहीं दिया ठीक है कि भाई इंडिया टू जीरो मंगोलिया क्या मंगोलिया को मौका मिलेगा और यहां पर इंडिया इतनी बेकार फ्रीकिक मैंने जिंदगी में नहीं देगी थापा भाई को पता नहीं क्या हो गये थापा भाई आठ चली नहीं पा रहे वाई नो इशान पंडिता यार, इतना गंदा थापबाई को बाहर बुला लो लो कोई यार, thापबाई साइज पता नहीं क्या हो रहा है, थापबाई को बाहर बूलाओ, उनको रैस दो यार अभी, आगे के मैच पे खेलेंगे, इतना गंदा फ्री किक तो मैंने आस तक नहीं देखा, it's not a good free kick he wasted the chance कोई और मारता तो at least एक shot गोल पे तो लगता आपा भाई क्या कर रहे हो यार corner specialist ऐसी गलती कैसे कर सकता है यहाँ पे match buffer हो रहा है दोस्तों जैसी match normal हो जाएगा आपको बता दिया जाएगा tension की कोई बात नहीं है पहाडी ब्रदस के साथ match देख रहे हैं तो आप कभी पीछे नहीं रहेंगे पहाडी ब्रदस के साथ match देखोगे तो life ने थोड़ा आगे रहोगे सारी updates आपको time पे मिलेंगी हौकी में तो full power लगा देते हैं athletes yes यहाँ पर अभी थोड़ा भाई यहाँ तो कोनी कानी पीछे back से ऐसे धड़ा धड़ा लाते वाते चल रहे हैं क्या बताओ मैं आपको इसलिए कुछ player तो इसलिए शानत है energy कम लगा रहे हैं कहीं पता जला मुक्के उक्के मार दी भागते भागते कोई कोनी मार दे रहा है कोई भाड़ से लात मार दे रहा है तो थोड़ा से दिक्कत हो जा रही है और slide tackle तो मंगोली ऐसे दे रहा है जैसे free में धनिया नहीं मिलता सबजी की साथ वैसे slide tackle मार रहा है जैसे सब्जी के साथ धनिया फ्री में दे रहा हो कोई वैसे भाई लोग श्लाइट टैकल मार रहे हैं फ्री में हर एक बाल को रोकने के लिए स्लाइट टेकल का यूज स्लाइट टेकल जितना एफेक्टिव होता है उतना ही खतरनाग बहुत ही बड़ी आपास निकाला था च्छै नंबर के लिए बड़ च्छै नंबर भाई थोड़ा सा बाहर की तरफ गए और बाल के पास नहीं पहुंच पर टाइब पर यहां पर रैट विंगर के पास बाल राइट विंग पर टीम इंडिया बाल खेल रही है और यहां पर डिफेंस को बाल पास कर दिया है we हमन भाइक और कुछ जोश इंट्रस्टिंग बनाना होगा इसे विशार भाई इस सेशन में विकेट ही नहीं जा रहा है रंज इतना लगाते हैं उट ज्यादा इंटेंस होता है दोस्तों और मेंस होकी तो कुछ जादा है इंटेंस होता है वोमेंस होकी में उतना क्विकनेस न नाइन पर डेड़ लॉक हो चुका है यहर गोल पड़ता तो मज़ा आता थोड़ा एनरजी आती यहां तो वाचिंग ही खतरनाव होती कुछ तो होता यहां पर और ज्यादे इंटन्स होता है हो की तो भाई यहां पर मंगोलिया है यहां पर सब्सिट्यूट कर रहा है नए प्लेयर आ रहे हैं गंटॉक तॉक मुंक अर्देने बीस और नौ नमबर नए खिलाड़ी आ चुके हैं मंगोलिया ने भी आखरी के बीस मिनट में चेंज कर दी खिलाड़ी को यहां पर गेम फि है हेड मारना है तो सीधा माता मारो अधरवाइस यह बैक वाले शॉर्ट मत मारो कोई फाइदा नहीं है यहां पर मंगोलिया के प्लेयर के बास बॉल आ चुके यहां पर बहुत ही शांदार तरीके से टीम इंडिया की गोल को बचाना मदला वन-उन-वन में गोल को बचाया 23 नमबर खिलाड़ी पूरा गेम खेलते हुए गुर्पीत से इंसादु आज खेले ही नहीं क्या बात है पहुत ही बढ़िया हैड वाई 23 नमबर प्लेयर बॉल को बार किया गोल की पर ने 25 नमबर खिलाड़ी अंदर आते हुए बारती खिलाड़ी इनका नाम भी बताएंगे कौन बाहर आ रहे है कौन नहीं आठ नमबर खिलाड़ी शायद बाहर जा रहे है ठीक है पालते भाई तो यहां पर नए खिलाड़ी अंदर आते हुए स्टेट उनित पहाड़ इपिसल्स फर मॉर अप्टी तो अल्मोस्ट हर स्पोड का ऐसा ही है मेंस ज्यादा एनर्जेटिक होते हैं वोमेंस से अपर यहां बटेटिक हैं इसा लगता है 70 और 100 परसंट जैसे मेंस 100 परसंट डाल रहे हैं और वोमेंस अपनी दरफ से 100 पर चाहलती हैं हमें जो दिकता है एज कंपेर तो मेंस और उसका दूसरा गाराण ये भी है कि मेंस जादा रुची रखते हैं स्पोर्स में तो वोमें जब रुची नहीं रखती तो देखींगी क्या जादतर वोमेंस रील बनाने में फोकस हैं बट कोई वोमेंस खेलने को राजी नहीं है और यहां पर बहुत ही अच्छा अटैक बन सकता है पर मंगोलिया के प्लेयर नहीं बाल को क्लियर किया यहां पर एक काउंटर अटैक बन सकता था भारती खिलान ने गिर के बाल को पास किया बाल बाल बचाया भाई बहुत बढ़िया सेफ बाई टीम इडिया यहां पर डिफे तरहा बाल को बहुत शानदार तरीके से रोखा गया बाल आगे जा चुकिया है च्वैटी सिक्स नमबर के बास यहां से आगे बढ़ाया राइट विंगर के पर बाल पहुंच चुकिया राइट विंगर ने वापस उनने समें इस नमबर है बर भारती डिफेंस ने उन्हें रोक लिया यहावे शॉर्ट पास फिर से बैक लाइन पे बॉल राइट विंगर के बास बॉल आ चुकी है जगे धेरे बनाते हुए खाली प्लेयर को देंगे मंगोलिया के भाई सहाब चार पांच शे साथ आठ नो नो दस दस लोग पूरे पीछे खेल रहे हैं एक बंदे को आगे रहा है बागी दस के दस प्लेयर टीम इंडिया गो रोक रहे हैं इसलिए मुश्किल हो रहा है भाई डिफेंस को इतना कड़ा बना दिया है मंगोलिया न दस बंदों से डिफेंस करवा रहे हैं सिर्फ एक और दो प्लेयर को फ्री रखा गया है टोडल ग्यारा प्लेयर हैं जिन मेंसे दस और ग्यारा सारी नौ और दस पीछे केल रहे हैं सिर्फ एक प्लेयर आगे फ्री रोटेट कर रहा है जिसकी वैसे ना मंगोलिया की गोल पास वह भी गया बहुत बड़ी है तरीके से शुट बाने एक कोशिश की but सारे डिफञ्ण थे झो खिलाड़ी है वो पूरी टरीके से रोखते हुए यहां वह बे Euch यह गाड निकाल रहे है रहे हैं यह फंनाय दीह यह जो खिलाडी ने बॉल को पास करने की कोशिश की सामने जाके गिराया औरे भाई साथ पुरे पैर की ऐसी के तैसी करती है पैर का कुछ उंबर बना दिया सपोर्ट फोर कंट्री फ्रीली मौलन कंठा लिया है और कैसे हुआ है बिमल राजपूत हमारे साथ आ चुके बिमल भाई कै कैसे हो लेट सपोर्ट फुट्बाल टुगेदर थरीफोर पीपल आ वाचिंग अच्छ लव्यू गाइस कीप सपोर्णि पाहडी प्रदो 75 मिनट्स के अंदर गेम बहुच चुका है 34 लोग हमारे साथ यह मैच देख रहे हैं टीम इंडिया के बस बाल बाल गोल कीपर को दे जिसमें सुनी चेतरी है I like Kerala Blasters मैं अतना फुटबॉल देखता नहीं हूँ दोस्तों but I love to play फुटबॉल मुझे फुटबॉल देखने में रुची नहीं है बट खेलने में जादा है होता हम सपोर्ट करते हैं ताकि जादे जादे लोग इस मैच को देखे और बहतर तरीके से इसको खेल पाएं 75 मिनिट के अंदर एक छोटा सा ड्रिंक ब्रेक हुआ है चोटा सा ड्रिंक ब्रेक है जैसी ही खताम होगा उसके बाद असली मैश शुरू होगा क्योंकि अब चंद मिनिट रह गए हैं सिर्फ 15 मिनिट गाइस देखते हैं इसमें क्या कमाल होता है इसमें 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 इंडिया मंगोलिया का मैच चल रहा है 2-0 का स्कोर है 75 मिनिट के अंदर थोड़ा पानी ब्रेक हुआ है और यहां वे बहुत ही बड़ी है क्रॉस टीम इंडिया कि 10 नमबर खिलाडी ने क्या पहला गोल मारा था क्रॉस करके 10 नमबर खिलाडी ने तो दिल जीत लिया सहल भाई का पहला गोल था फिर दूसरा गोल उदानता भाई का था नहीं सतरा नंबर खिलाडी कर दस्वारी सतरा नंबर खिलाडी बाई चाकते बाई मज़ा आगया था गोल देखकर सुनीच छेतरी अभी तक बीस्ट मोड में आये नहीं है उनका हमेशा से यह रहा है कि हमेशा हर मैच में गोल तो दागते ही है कौन से स्टेट से हो बाई मैं उत्राखंट से हूँ बट रहता दिल्ली में हूँ और अभी लाइफ्ट्रिमिंग भी दिल्ली से कर रहा हूँ सुबा केसरी भाई सुबा केसरी आयो दो वान तुवान प्लीज मॉन गठाले दिल्ली थांक्स अलोर मॉन गठाले हमारे बारे बताने के लिए एक से नाख मूँ चला के लग रहा है तो यहां पर मैट फिर से शुरू होता हूँ टीम इंडिया के बस बाल टीम इंडिया ने बाल पास की यहां पर 26 नंबर पूरी कोशिश कर रहे हैं वन और वन खेलने की बट नहीं निकल पाए मंगोलिया के प्लेयर उनके पीछे चिप आने के बाद पांच नंबर खिलाडी ने डिफेंस को बाल दी डिफेंस ने बाल को आगे रोटेट किया 77 मिनिट हो चुके हैं 13 मिनिट बचे हैं दोस्तों 13 मिनिट के अंदर ये केम समाप्त हो जाएगा क्या भारत आज मैच जीत पाएगा डी के ज़राफ आ चुके हैं और यहां पर बहुत अच्छी ड्रिबल की पास करने की कोशिच पर पॉजिशन पर कोई था नहीं यहां पर बारती खिलाडी भागते वह दिखाई दे रहे हैं क्या बाल चीन पाएंगे मंगोलिया की प्लेयर के साथ नहीं यहां पर गडबर हो गई आईगेस फावल मिलेगा य टीम इंडिया को यलो गार्ड मिल गया है दो सेम टुई ब्रो आइम अलसर फ्रम उत्रफण नहीं डाल क्या बात है यह देव भूमी से हमारे साथ कोई जुड़े क्या बात है काफी अच्छा सुनैरा मौका था भारत के पास यहां पर क्रॉस बनाने की पुरी कोशिश हुई है यहां पर ऑल आई और यहां पर बॉल क्लियर हो गई है कि टेम इंडिया के डिफैंस के बास बाल मंगोलिया के पास बॉल जा चुकी है टू-जीरो का स्कोर है दस मिनिट मन्दा सिर्फ ग्यारा मिनिट बचें दोस्तों देखा जाए तो सिर्फ दस मिनिट आपकी स्क्रीन में दिखा रहा हुगा अनली फ्यू मिनिट से लेफ्ट टैन मिनिट है इसके अंदर देखते हैं क्या भारत एक और गोल निकाल पाएगा क्या भारत एक और गोल निकाल पाएगा असी मिनिट के अंदर गेम पहुँच चुका है तस मिनिट बचे हैं क्या भारत मंगोलिया पे गोल मारेगा या मंगोलिया भारत पे गोल मारेगा यहां से लॉंग शॉर्ट खेल सकता है मंगोलिया नहीं खेल पाया टीम इंडिया की डिफेंस काफ़ अच्छा चलता हुआ स्टेट यूनित पहाड़ी प्रेदस काईज यहां पर बॉल को और आगे रखा जा रहा है फुल बॉडी कवर दिया गया भारत दोरा नौ नमबर ख्यारी काफ़ अच्छा केलते हुए बॉडी कवर काफ़ अच्छा दिया मंगोलिया के प्लेयर को बॉल नहीं ले जाने दी हमाई स्ट्रीमिंग में और कौन-कौन है जल्दी से प्लीज लाइक को स्ट्रीम और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले एट लिस्ट थर्टी लाइक कर दीजे ताकि हम लोग को मज़ा आए फुटबॉल को दिखाने में अधर वाइस यार मज़ा नहीं आ रहा इंस्टरीम आईटी क्या है गड Ugh Ang Instagram ID if you want to follow me on Instagram you can follow me ठीक है तो आप बात करें यहां पर India versus Mongolia के मैच की क्या चल रहा है India versus Mongolia के मैच में यहां पर बहुत ही शांदार तरीके से ball को clear किया गया by Indian defense और यहां पर goal की पर मंगोलिया के पहार मार दिया है कि करके अब पर India को मिलेगा ईजी आउट साइड टीम इंडिया आउट साइड लेता हुआ तीम इंडिया आरा हमसे टाइम वेस्ट कर रहा है उसे पता है कि अब जीत गए हैं तो जीरो हो चुक है दस मिनट में दो गोल तो नहीं मार पाएंगे मंगोलिया ना ही हम मारने देंगे टीम इंडिया क्रॉस बनाने की पुरी कोशिस टीम इंडिया के प्लेयर्स बनाने की पुरी ट्राइ कर रहा हैं बर नहीं में बना पाहें ये तह फावल है बाई पूरा फावल है पूरा फाउल है हाथ पकड़ के घुमा दिया है 26 नंबर खिलाडी को हाथ पकड़ के घुमा दिया है क्या बता हूं मैं आपको टीम इंडिया के 26 नंबर खिलाडी को हाथ पकड़ के पूरा घुमा के गिरा है यह तो इसको तो रेड गार मिलना चाहिए इंटेंशनल ही किया है आचा टीशिट पकड़ की हुआ है, सौरी, मुझे लगा हाथ पकड़ की हुआ है, चब इस नमबर को बहुत बुरी तरीके से फाउल कराया, मिलना चाहिए, रेड गार तो मिलना चाहिए, एक टीशिट पकड़ने वाला गेम पतानी कब खतम होगा, यहाँ पे फ्री गिक मिली है, पुर्ण यहाँ अधर काहिए, तो मिलना चाहिए, पुर्ण बहुत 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 अधर की है, ओ भाई सहाव, वाट अक तो ग्रेट हैड गाईज वाड़ ग्रेट हैड बाई टीम इंडिया इतना बढ़िया हैड मज़ा आ गया बट गोर्ड नहीं हो पाया विशाल भाई को लग रहा है कि आज खाना नहीं खाने देंगे यू नियू लोग जोट रहे हैं अच्छा येस विशाल भाई कितने सस्क्राइबर होगा एक बर बता दो एक बर हमें बता दो सस्क्राइबर कितने होगा बहुत ही शांदार तरीके स सीधा बाहर मारती है वेलकम तो पहाडी ब्रिदर्स फैमिली बिमल राजपूत यहां पे 23 पीपल आ वाचिंग देखते हैं टीम इंडिया के बास डिफेंस पे बॉल बॉल को पास कर दिया गया फिर से बॉल को पास किया गया साथ नमबर खिलाडी को साथ नमबर ने डिफेंस को बॉल पास कर दी बॉल राइट विंग की तरफ पहुंच चुकी है राइट विंगर बॉल को दीदर आगे बढ़ाता हुआ यहां पर स्ट्राइकर के पास आ जगे नहीं छोड़ रहे हैं, दस के दस खिलारी पीछे खड़े हैं, सारे प्लियर्स को माग करके खड़े हैं, एक पर दो दो खड़े हैं, और यहां पर इंडियन स्ट्राइकर्स को निकलने में जोड़ी मुश्किल हो सकती है, वाड़ स्लाइट टेकल बाइ टीम मंगोलिया, मंगोलिया के प्लियर ने हमारे प्लियर का इरादा चकना चूर कर दिया, भाई सोच रहे थे, यहां से ऐसे निकल लूँगा और गोल मार दूँगा, बट मंगोलिया ने तुरन देख स्लाइट टेकल दे के गेम खतम कर दिया, आपका साथ लाइट देखकर अच्छा लगा, I hope subscribers जादे से जादा ग्रोव होगा, love you, विमर गाजपू, thanks a lot brother, love you too, keep supporting पहाड़ी brothers and keep supporting football, यहां पे 6 नमर खिलाड़ी ने काफी अच्छा पास किया है, और यहां पर डिरिबल खतरनाक चलता हुआ, हाथ पैर चलाते हुए दोनों खिलाड़ी, 9 नमर, 2 नमर, defense के पास, काफ corner, keep support and live stream में ऐसे ही join करते रहूं, भाई यार, very sad performance in यह, मंगोलिया का defense बिल्कुल तगड़ा, अरे भाई जब तुम 10 बंदे पीछे खड़ा कर दोगे तो defense तो तगड़ा ही होगा ना, तो मंगोलिया के player गोल भी तो नहीं मार पारे इसी कारण की वज़े से, यह देखो ना उनका पूरा अब फोकस होगे कि दो गोल से ज्यादा नहीं मारने देना इनको, अब यह जब तक नहीं होगा तब तक कैसे चलेगा पहाडी प्रिदर्स गाई, स्टेट यूनित पहाडी प्रिदर्स शशान के सी, भाई यार वेरी सेट परफॉर्मेंस यह बहुत ही रोमान चक चलता हुआ, कीप सपोर्ट एन लाइफ स्ट्रीम में ऐसे ही जॉइन करते रहे हैं, भाई मंगोलिया खेलती ही ऐसे हैं, तो मैं इतनी देर से बोल रहा हूँ, विंग से लेकर जाओ, विंग से, विंग में नहीं मारती मंगोलिया डिफेंस इतना से सेंटर पर रहता है, सेंटर पर रहता है, पर भाई, आपको कैसे बताऊं, साइड से जाने में क्रॉस में भी तो इतने बंदे हो रहे हैं, कि वो सारे इंटरस्प्शन में बाल को बाहर कर दे रहे हैं, जब आप साइड से जा रहे हो, साइड से ही जा रही है ये टीम इंडि है क्रॉस भी नहीं बनाने दे रहे हैं पूरी कोशिश कर रहे हैं कि क्रॉस ना बनाने दिया जाए इतने जब बंदे पीछे खड़े रहेंगे दो दो बंदे एक पर खड़े रहेंगे तो मुश्किल है गोल मार पाना यह हो संदे पर 3 दिन लोग खड़े हैं. इस राइकर अगर तीन है तो उन पर 6 लोग खड़े हुए. पांच मिनिट लेफ्ट राइट, यैस. तो और त्री मिनिट लेफ्ट गाईज, अझे तू और त्री मिनिट लेफ्ट. उसके बाद देखते हैं क्या एक्स्टर टाइम मिलेगा या नहीं 87 मिनिट्स 17 नमबर चाकते भाई को हीरो आफ दे मैच 17 नमबर ख्लारी को मिलेगा हीरो आफ दे मैच बाल बाहर जा चुकी है इंडिया 2-0 आशीश पतेल इंडिया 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 शिट मेरी प्रेडिक्शन फुटबाल में नहीं चली विशाल भाई 3-0 की डिमांड कर रहे थे विशाल भाई अब खाना कैसे खाओगे पेंशन तो इस बात की है आपके कोई फुटबाल अकैडमी है कै सर बिमल मेरी फुटबाल अकैडमी नहीं है मेरी अथलेटिक्स अकैडमी है और फिटनेस अकैडमी है जहां पर हम लोग वो फिड भी करते हैं और अथलेटिक्स के लिए तयारी भी करवाते हैं पर इतना है कि अगर आप आओगे तो आप फुटबॉल में भी बेस्ट बन जाओगे ड्रिल्स ऐसी रहती है हमारी 8841 88 मिनिट 41 सेकंड हो चुका है शुरू गेम और यहां पर बहुत ही शांदर मौका टीम इडिया को बाल पास की और यहां पर वन अन वन का सीन और यहां पर गोल हो सकता है भारत का नौ नमबर खिलाड़ी ने काफी जादा ड्रेबल कर दिया यह मौका हाथ से गवा दिया गया अरे भाई साब किस बात के लिए यह दिखा रहा है भाई देखते हैं आफसाइड दिखाई जारी आफसाइड थी यह पूरी आफसाइड थी वैसे अर्णिया ने करती छह आफसाइड है अभी हार सकती है किन्दिया नहीं अब नही City बहुत मुँकिल जा के आउ हाराना मतलब नामुम के जाए है सुनील चेतरी भाई भी बहर बढ कढso良 करें हराना नहीं है हारना नहीं नहीं अब नहीं हार सकती है what is your अधर occupation आपयदेश प्रफेश्टनल भाई नीर मुंचाला चाला हमने लोगों को फिट करने का जिम्मा लिया है कि हरा नहीं लेबर वर्क करते हैं भाई स्ट्रीम के लावा जाएंगे भी मुझा उठासे अरे हां तीन चार घर बनवाने या रीटे लगानी है पजास पर से बैग उठाने है या आ रहा हूं गुड़नाइट विशार भाई अमन भाई और फ्रेंट्स थांक्स लॉट फॉचिंग प्यूटिफल मैच पहाड़ी विद्स पांच मिनट के एक्ट्र टाइम दिये गया है दोस्तों यहां पर भारत पर हमला हुआ भारत ने क्लियर कर दिया यहां मंगोली अटैक मोड पर भी मसलब नाकामियाब कर दिया उनका इरादे को फिर से टीम इंडिया और मंगोली अगा मैच खतरनाग मोड पे टीम इंडिया के डिफेंस में आ चुके हैं पूरे अटैकर मंगोलीया के आखरे के पांच मिनट में बतानी क्या हो गया है मंगोलीया को पूरे अटैक मोड प अच्छे यहां पांच मिनट के टाइम को वेस्ट करते हुए इंडियन प्लेयर एक मिनट हो चुका है पांच मिनट में से सिर्फ चार मिनट रह गए हैं चार मिनट कुछ सेकिंड बाल को क्लियर करने की पूरी कोशिश भारत दो रहा हुए यहां मंगोलिया ने बाल को चाल दिया है कीपर ने बाल को हाथ में बगड़ लिया है बाल को आगे फेकने की पूरी कोशिश कर रहे हैं भारती खिलाडी तेजस नबर ख्राडी हो ऐराहम से मैच को देख रहे हैं कौन? किसको देना है? और यहां पहु बाल द्यक्तवर को राइट इफेंडर को राईट डिफेंडर ना बाल को आगे किया 25 नमर प्लेयर को दिया वो पिस डिफेंडर को बॉल दी डिफेंडर बॉल लेके आगे जा रहा है और यहां पर 9 नमर ख्राड़ी को बॉस बॉल और 9 नमर ने एक बहुत ही प्यारा चिप शॉट ने का रहा है जो कि आफसेट दे दिये गया 17 नमर उदानता भाई को आफसेट पर आफसेट पर आफसेट पर आफसेट पर आफसेट उदानता भाई दुबहर हो चुके सारी 17 नमर चाकते भाई को आफसेट दिया गया 92 थ्री मिनिट्स का मैच रह गया थ्री मिनिट्स का मैच रह गया दोस्तों विशाल भाई गेहूं की बोरी उठाओ पिछले संडे मेरे गेहूं आए तेरा बोरी अपनी छे बोरी पडोस वाली अंटीची की लिए सिमेंट पचास कीजी होता है वहीं उठा पाएंगी पांच रुपे पेट बैग मिलेगा अरे यार विशाल भाई रेट बढ़ा दिया मैंने दस रुपे पर बैग कर दिया है यहां पर हमारा डिफेंस क्या भेंकर उड़के गया और मंगोलिया के प्लेयर को ऐसा गिराया कि होशी नहीं है येलो कार्ड मिल गया है येलो कार्ड मिल चुका है भाई सहाब भारत के एक और खिलारी को येलो कार्ड मिला येलो कार्ड मिला है जिंगन भाई को दिफेंडर आफ टीम इंडिया दा स्ट्रॉंग पिलर आफ टीम इंडिया और यहां पर एक लॉंग शॉट खिला गया और मंगोलिया के प्लेयर के पैर से लगी बॉल बाहर जिन्गन माहिने कैप्टन का वो बैच मैंन लिया कि मंगोलिया जीरो इंडिया दो गोगो इंडिया विंडे मैच आज की दिहाडいहां त्जा डेल में यह इंडिया जरूर जीता है और प्लीज स्टोरी लगाना और बाकी दोस्तों मोटिवेट करना कि भाई इंडिया के लिए एक स्टोरी दो बनती है आज भारती खिलाड़ी उन्हें काफी दम दिखाया है तो प्लीज उन्हें सपोर्ट कीजिए स्टार्टिंग से ही दो लीड बना ली ताकि भारत कि जित गोल मार के भारत की गेम को असान बना दी है उसके बाद अब इंडिया डिफेंस भी करे तो भी गेम इंडिया के हाथ में है सिर्फ चंद पल रह गए हैं दोस्तों सिर्फ चंद पल रह गए हैं और भारत का गेम यहां पहुंच चुका है आखरी 30 सेकंड के अंदर ये गेम खत्म हो जाएगा सुर्फ 30 सेकंड बचे हैं लास्स 3 सेकंड और यहां पर कार्णर बहुत ही खतरनाक टीम इंडिया के ले यह बहुत खतरनाक थाबित हो सकता है, यह कॉरनर टीम इंडिया के लिए टफ हो सकता है, यहाँ पे बहुत ही शांदार तरीक से उचाला, और मंगोलिया के बास बाल क्लियर शॉट ले सकते हैं पर नहीं लिया टीम इंडिया के बाल क्लियर करने की बजाए उन्होंने बाल को चलाया और यहाँ पर बाल को पास किया बाल सेंटर मिट फिल्ड के पास बाल को लेके आगे जा रहे हैं और यहाँ पर पास दिया और यह गड़बड कर दी पास देने में पर उसके बवजूद टीम इंडिया के बास बाल का पोजेशन है गेम अप यहाँ चाक्ते भाई को मैन अफ दो मैच मिला है दोस्तों चाक्ते भाई को मैन अफ दो मैच और चाक्ते भाई ने जो गोल मारा है उसके लिए आज सल्यूट है दोनों खिलाडियों को चाक्ते भाई एंड सहल भाई के दो गोल की वज़े से भारत को चीत मिली धन्यवाद टीम इंडिया को सपोर्ट करने के लिए अठारा लोग हमारे सथ कॉंटिनियूसली बने रहे थे अच्छा हुआ है ऐसा नहीं था कि पांच यह चार पांच यह चार काफी डी मोटिवेशन होता है दस से नीचे देखते हैं न तो बड़ा डी अठाने आप लोगों की ट्रेनिंग करवाते हो तो आपका भी आप्स होगा देखाना हो तो अच्छा है सब्सक्राइब दिखाता हूं थोड़ी देर रुको अभी आता हूं अभी वह अपना वह आप्स वाला प्रक्ट पैकेट पैन के आता हूं एंड में रन बना बट चार ते ने गलत पास कर दिया हाँ चांसे थे दो चार चांसे इंडिया ने मिस किए काफी अच्छे हो सकते रविषाल भाई तो अवरत ले ले लेंगे विशाल भाई ने बोला है कि दो के बाद नहीं किया तो खाना नहीं घाँगा और विशाल भाई भूग रह जाएंगे चलो बारा हूँ बार बार टेक करें